Hello everyone, welcome back to Magnet Brains. मैं हूं डॉक्टर रितिका भारद्वाज। मैं लेकर आई हूं बायोलॉजी फॉर class 11 और आप मेरे साथ पढ़ रहे हैं NCERT exemplar. आज के इस सेशन में हम डील करने वाले हैं चैप्टर 10 फॉर class 11 biology और चैप्टर का नाम है cell cycle and cell division. एक ऐसा चैप्टर जिसके लिए स्टूडेंट्स के मन में बहुत सारा डर होता है, या तो समझ में नहीं आता या एक बार समझ में आ जाए तो दूसरी बार में भूल जाते हैं और बहुत सारी प्रॉब्लम फेस करते हैं कई सारे स्टूडेंट्स इस चैप्टर के लिए। लेकिन इस सेशन के बाद आपको ये चैप्टर क्रिस्टल क्लियर हो जाएगा और आप इस चैप्टर को यहीं लर्न कर लेंगे, ये मेरा आपसे वादा है। तो सेशन के एंड तक बने रहना। ये सारे सेशंस आपको मिलते हैं magnet brains के चैनल पर, जहां पर आपको कुछ चैप्टर्स के वीडियोस देखने के बाद या फिर कुछ ही वीडियोस देखने के बाद भी कोई पेड सब्सक्रिप्शन नहीं लेना पड़ता है। आप अपने जो कोर्सेज हैं उसका कंटेंट 100% फ्री ऑफ कॉस्ट देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं with the quality content and best teachers only on Magnet Brains. इसी अच्छी बात के साथ हम आज का अपना सेशन स्टार्ट करते हैं और ये है हमारा cell cycle और cell division जो चैप्टर है उसके लिए part 1 for the quick revision. तो आइए स्टार्ट करते हैं इस चैप्टर को। और जब भी आपको पता है, जब भी मैं आपको ये चैप्टर स्टार्ट कराती हूँ तो सबसे पहले हम देखते हैं कुछ इंपॉर्टेंट कीवर्ड्स। सो पहले हम कीवर्ड्स के साथ डील करेंगे और फिर हम स्टार्ट करेंगे first part of the chapter. But एक चीज मैं आपको पहले बता देना चाहती हूँ, यहाँ पर जो कीवर्ड्स हम पढ़ते हैं वो हमें आगे पूरा चैप्टर पढ़ने में बहुत हेल्प करते हैं और शायद कुछ स्टूडेंट्स तो ऐसे भी हैं जिनका डाउट ही इस कीवर्ड में से होता है। तो एट फर्स्ट प्लेस हम वो क्लियर कर लेते हैं और फिर हम स्टार्ट करते हैं पूरे चैप्टर को पढ़ना। तो चलिए, फर्स्ट कीवर्ड क्या है? सबसे पहले हमारे पास cell cycle. So what is cell cycle? Cell cycle होता है sequence of events by which cell duplicates its genome, synthesize the other constituent of the cell, ultimately divide into daughter cell. यानी बेसिकली cell cycle एक साइकिल है, ठीक है। हम किसी चीज को साइकिल कब बोलते हैं? जब जहां से चालू हुआ है कोई भी पैटर्न, वो जहां से स्टार्ट हुआ है, right. If this pattern has started from here, तो ये पूरा टर्न लेकर वापस यहीं से आ जाए, यहां से चालू होके, वही होता है साइकिल। तो देखो cell cycle के अंदर क्या होता है, बेसिकली cell cycle के अंदर कुछ सीरीज ऑफ इवेंट होते हैं, कुछ सीक्वेंस ऑफ इवेंट्स होते हैं, कुछ इवेंट्स होते हैं एक के बाद एक। और ये इवेंट्स क्यों हो रहे हैं? ताकि एक सेल जो है वो क्या बना सके, अपने डॉटर सेल्स बना सके, अपने डॉटर सेल्स बना सके। तो एक सेल से आगे कई सेल्स कैसे बनेंगे, इस प्रोसेस में जितने भी इवेंट्स इन्वॉल्व होते हैं उन सबको मिलाकर हम कहते हैं ये है हमारी cell cycle. ठीक, इतनी बात समझ में आ गई। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है इंटरफेज। जब भी कभी आपको कहीं किसी भी जगह पर इंटरफेज लिखा हुआ दिख जाए तो समझ जाना interphase is something related to preparation. Interphase word जहां भी मिल जाए, फेज वर्ड जहां भी मिल जाए, इस वर्ड को याद रखने के लिए आपको क्या याद रखना है, interphase is the preparation. Interphase is the preparation. Madam किस चीज की प्रिपरेशन है? देखो, जब cell cycle चलेगी, यानी कि जब एक सेल से कई सेल्स बनने का प्रोसेस होगा, तो उस दौरान पहले सेल को अपने आप को तैयार करना पड़ेगा। जैसे हम अपने आप को एग्जाम के लिए तैयार करते हैं और फिर अल्टीमेटली एग्जाम देते हैं, इसी तरीके से इंटरफेज एक तैयारी होती है। और वाकई में जब cell division होता है तो उसको हम क्या कहते हैं, उसको हम कहते हैं एम फेज। वो हम बात बाद में करेंगे, लेकिन अभी के लिए ये समझ लो, जैसे आप अपने एग्जाम की प्रिपरेशन करते हो, वैसे ही सेल जब अपने आप के लिए, अपने आप का नया सेल बनाने के लिए खुद को प्रिपेयर करता है, तो उस फेज को हम कहते हैं, उस पीरियड को हम कहते हैं interphase. See, interphase is the phase between two division phases in cell cycle when the cell is not dividing. तो देखो यहाँ पर सिर्फ सेल के अंदर तैयारी चल रही है डिवाइड करने की, but cell is not dividing. यहाँ पर सेल का एग्जैक्टली डिवीजन नहीं हो रहा, सिर्फ सेल अपने आप को क्या करेगा, प्रिपेयर करेगा for the process of division. Next क्या है, सेल प्लेट। अब ये एक्चुअली में ये जो टर्म है, अगर आपने आपको इस चैप्टर का थोड़ा बहुत भी आइडिया पहले से है तो आप अभी समझ जाओगे, लेकिन एग्जैक्ट मीनिंग आपको वहां समझ में आएगा जहां मैं आपको बताऊंगी कि प्रोसेस कैसे कैसे चली। तो देखो हमें मालूम है कि एनिमल सेल और प्लांट सेल दो चीजें होती हैं, सही है। अब जब दोनों डिवाइड करते हैं तो वो कुछ इस तरीके से डिवाइड करते हैं, ठीक है। जब cell division होता है, जब cell division होता है तो उस दौरान अगर हम एनिमल सेल और प्लांट सेल को देखें तो पता है कैसे डिवीजन होता है। Let's take animal cell और यहां पर मैं ले लेती हूं प्लांट सेल, ठीक है। एनिमल सेल जब डिवाइड करता है तो उसमें क्या होता है, ये एक सेल बना होगा, ये दूसरा सेल बना होगा, ठीक है, दोनों सेल बने होंगे, और इसके बाहर ये तो न्यूक्लियस रहा है ना जो मैंने अंदर बनाया, और ये साइटोप्लाज्म है, सही है, ये न्यूक्लियस है और ये साइटोप्लाज्म है। तो आप देखो अगर ध्यान से तो cell division ऐसे हो रहा है। ये साइटोकाइनेसिस भी नहीं अभी हम यूज करते हैं क्योंकि हम चैप्टर में आगे नहीं गए। Let's say कि साइटोप्लाज्म जब डिवाइड होता है तो ये यहां से एक नैरोइंग होती है, कॉन्स्ट्रिक्शन होता है, और फिर दूसरे पार्ट में ये दोनों सेल अलग हो जाते हैं, ऐसे ही होता है। पर अब आप प्लांट सेल पे आ जाओ। प्लांट सेल में क्या होता है देखो जरा, what happens in the plant cell, not exactly this. Plant cell में मान लो ये हमारा प्लांट सेल है, ठीक है, ये हमारा प्लांट सेल है, बाहर ये आउटर मेम्ब्रेन है ना, और यहां पर क्या है, यहां पर हमारा क्या रहेगा, सेल के बीच में क्या होता है, वो न्यूक्लियस है ना, तो न्यूक्लियस है हमारे पास ये, ठीक है, अब देखो इसमें क्या होता है। इसके अंदर जब cell division होता है, ठीक है, cell division होता है तो सेल अंदर से यहां से डिवाइड करना चालू करता है, ऐसे ये एक प्लेट बना लेता है। ठीक है, ये यहां से डिवाइड करना चालू करता है और एक प्लेट बना लेता है। यानी अगर आप इसका डायरेक्शन देखोगे तो इसने ऐसे डिवाइड करना चालू किया है। फिर क्या क्या होता है, ये एक प्लेट बना लेता है और उस प्लेट की जगह से ये दोनों सेल्स जो हैं वो अलग हो जाते हैं। तो एनिमल सेल कॉन्स्ट्रिक्शन करके डिवाइड होता है, पर प्लांट सेल क्या करता है, अपनी एक प्लेट बना लेता है, बीच में से बनाना चालू करता है और ऐसे करके पूरी प्लेट जब फॉर्म हो जाती है तो दो सेल्स अलग हो जाते हैं। बस कुछ नहीं है, इसी प्लेट को हम कहते हैं सेल प्लेट, इसी प्लेट को हम कहते हैं सेल प्लेट। हालांकि ये प्रोसेस मैं आपको वापस से बताऊंगी जब मैं आपको माइटोसिस मियोसिस दोनों के प्रोसेस जब बताऊंगी तो वहां पर भी मैं आपको दोबारा से ये बात बताऊंगी, लेकिन अभी के लिए आपको सिर्फ इतना याद रखना है। देखो जब आप प्रोसेस पूरा समझोगे तो वहां पर आपको और बेहतर तरीके से और एक एक टिप समझ में आएगी, किसने डिवाइड किया, कहाँ किया। मैं अभी आपको बहुत ज़्यादा कंफ्यूज नहीं करना चाहती, वरना आप इन टर्म्स को जब यूज़ करोगे आगे चैप्टर में तो आपके दिमाग में बहुत सारी चीज़ें चलेंगी। और मैं आपको कीवर्ड्स इसलिए करा रही हूँ क्योंकि मैं चाहती हूँ कि इन वर्ड्स को जब मैं बीच बीच में चैप्टर में यूज़ करूँ तो आपको इनका मतलब पता रहे। तो what is cell plate? Cell plate is a plate through which the plant cell divides. वो प्लेट है जिसके माध्यम से ये प्लांट सेल जो है वो डिवाइड कर जाती है। ठीक, इतनी बात समझ में आ गई। So this is the cell plate. Now see what is written for the cell plate. Cell plate represent precursor of new cell wall. Obviously जब यहां पर नया सेल बना होगा तो यहीं पर तो सेल वॉल आएगी, यही होगा जो सेल वॉल आगे जाकर नए सेल के लिए बनाएगी। तो बिल्कुल सही लिखा है, ठीक है। So precursor of new cell wall during cell division, जब सेल डिवाइड हो रहा था, अभी हमने देखा actually the middle lamella between the cell wall of adjacent cell, और हम इसे बेसिकली क्या कह देते हैं, मिडिल लैमेला कह देते हैं, क्योंकि ये बीच में सेंटर में दो सेल के बीच में प्रेजेंट है। ठीक, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है मेटाफेजिक प्लेट। मेटाफेजिक प्लेट क्या होती है? बहुत सारे स्टूडेंट्स कंफ्यूज होते हैं सेल प्लेट और मेटाफेजिक प्लेट में। ठीक है, तो देखो मेटाफेजिक प्लेट क्या है, plane of alignment of centromere of all the chromosomes of the cell in centre of the spindle at the metaphase is called metaphasic plate. देखो जब cell division होता है तो हम अभी आगे इसको पढ़ेंगे, पर जब cell division होता है तो देखो क्या होगा, 1 मिनट। cell division के दौरान एक समय ऐसा आता है, एक समय ऐसा आता है जब सारे के सारे क्रोमोसोम्स सेंटर में इस तरीके से अरेंज हो जाते हैं। ठीक, सेंटर में एक्चुअली if you think हम इसका एक सेंटर बना लें तो इमेजिन कर लो यही इसका सेंटर होगा। ठीक है, इस सेंटर पर कुछ क्रोमोसोम्स ऐसे अरेंज हो जाते हैं।
ठीक है। तो ऐसी कोई लाइन नहीं होती है, जो मैंने लाइन बनाई है ऐसी कोई लाइन नहीं होती, मैंने आपको बताने के लिए बनाई है कि बिल्कुल इक्वेटर पे जब क्रोमोसोम ऐसे लेट जाए, ठीक है, क्रोमोसोम बिल्कुल ऐसे लेट जाते हैं, ठीक है, अरेंज हो जाते हैं ऐसे एक के बाद एक के बाद एक। मैंने तो दो बनाए, अब हो सकता है ज्यादा भी हो, तो एक के बाद एक, एक के बाद एक ऐसे अरेंज हो जाएंगे। तो जब ये इक्वेटर पर अरेंज हो जाते हैं ना, तो इसको हम कहते हैं मेटाफेज प्लेट। इसको हम क्या कहते हैं? Metaphase plate. Metaphase plate ही क्यों कहते हैं? क्योंकि ये मेटाफेज वाले पीरियड में होता है, ठीक है। मेटाफेज जहां पर चल रही होती है, it is a kind of karyokinesis, अभी हम वो भी आगे देखेंगे। एक तरीके का स्टेप है cell division का, उसी स्टेप में ये क्रोमोसोम एक समय ऐसा आता है जब बीच में अरेंज हो जाते हैं, तो उसको हम कहते हैं मेटाफेज प्लेट। और कब होता है ये? मेटाफेज के दौरान ही होता है, मेटाफेज के दौरान ही होता है, ठीक है। इतनी बात समझ में आ गई। तो मेटाफेज प्लेट तो I think it is way more easier than the other cell plate. तो सेल प्लेट में और मेटाफेज प्लेट में कंफ्यूज तो नहीं होगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। If you want you can write and keep it done. Okay, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है सिनेप्सिस। नेक्स्ट है सिनेप्सिस। अब ये जो आप यहाँ वर्ड सिनेप्सिस लिखा देख रहे हो, इसको बहुत सारे स्टूडेंट्स कंफ्यूज करते हैं विद the synapse, but दोनों वर्ड्स डिफरेंट हैं। सिनेप्स क्या होता है? सिनेप्स होता है कि ये एक न्यूरॉन है, ठीक है, 1 मिनट, ठीक है, ये एक न्यूरॉन है, ये इसके डेंड्राइट्स हैं, ये इसका साइटोप्लाज्म है, ठीक है। इसी के नीचे एक और न्यूरॉन प्रेजेंट होगा, इसी के नीचे एक और न्यूरॉन प्रेजेंट होगा। तो दो न्यूरॉन के बीच में जो जंक्शन होता है, जो दो न्यूरॉन के बीच में जो ये जंक्शन है, इसे हम क्या कहते हैं? इसे हम कहते हैं सिनेप्स। इसे हम क्या कहते हैं? सिनेप्स। बट ये जो सिनेप्सिस है ये डिफरेंट है। Synapsis is different. क्या है synapsis? Preparing homologous chromosome during zygotene of prophase 1 of meiosis is called synapsis. एक तरीका होता है, एक प्रिपरेशन चलती है। आप यूं समझ लो कि जब हम प्रिपेयर कर रहे होते हैं ना क्रोमोसोम को, मैं ये सिनेप्सिस भी आपको प्रोसेस में जिस समय मियोसिस पढ़ा रही होंगी वहां पर एक्सप्लेन करूंगी, पर अभी के लिए सिनेप्स और सिनेप्सिस में अंतर है। सिनेप्स तो ये होता है, ये हमारे काम का अभी इस चैप्टर में नहीं है। इस चैप्टर में हमारे क्या काम का है? सिनेप्सिस। सिनेप्सिस का मतलब है होमोलोगस क्रोमोसोम की जब पेयरिंग हो, ठीक है, होमोलोगस क्रोमोसोम की जब पेयरिंग हो, Pairing of homologous chromosome during zygotene prophase 1, zygotene के प्रोफेज 1 में मियोसिस के। अब ये जो वर्ड है ना जाइगोटीन, ये जो वर्ड है प्रोफेज, ये जो वर्ड है मियोसिस, ये मैं मियोसिस की प्रोसेस में ही आपको सारे समझाऊंगी, इसीलिए अभी के लिए सिर्फ इतना याद रख लो कि they are the pairing of homologous chromosomes, ठीक है। अब आओ सिनेप्टोनेमल कॉम्प्लेक्स। सिनेप्टोनेमल कॉम्प्लेक्स क्या होता है? Complex structure formed by the synapsed homologous chromosome. Synaptonemal complex कब बनता है? जब cell division हो रहा होता है, उस दौरान मान लो ये सेल है, मान लो ये सेल है, यहां पर ये एक क्रोमोसोम और यहां पर ये एक क्रोमोसोम और ये दूसरा क्रोमोसोम, ये दूसरा क्रोमोसोम दिख रहा है। एक समय ऐसा आता है जब ये रेप्लिकेट कर रहे होते हैं तो एक एक क्रोमैटिड दोनों का एक दूसरे के ऊपर, ये दोनों होमोलोगस क्रोमोसोम है, दोनों होमोलोगस क्रोमोसोम में दोनों के एक एक क्रोमैटिड एक दूसरे के ऊपर ओवरलैपिंग कर लेते हैं, ठीक है, ओवरलैपिंग कर लेते हैं। उस दौरान जो कॉम्प्लेक्स फॉर्म होता है उसको कहते हैं सिनेप्टोनेमल कॉम्प्लेक्स। उसको हम क्या कहते हैं? Synaptonemal complex. The complex which is formed, the complex या complex structure formed by synapsed homologous chromosome, जो स्ट्रक्चर फॉर्म होगा उसको हम सिनेप्टोनेमल कॉम्प्लेक्स बोलेंगे। क्रॉसिंग ओवर क्या होती है? It is the process of reciprocal exchange of segments between non sister chromatids of homologous chromosome following synapsis. अब क्या होगा कि ये जब हो जाता है, ये जब हो जाता है तो मान लो ये क्रोमोसोम 1 मैं नंबर दे देती हूँ, अभी के लिए इसको 2 दे देती हूँ, ये मैं सिर्फ आपको समझाने के लिए कर रही हूँ, है ना, ऐसे अपने को नंबर नहीं करना, होमोलोगस क्रोमोसोम है। तो अब इन क्रोमोसोम में क्या होता है, इस वाले इधर वाला जो क्रोमोसोम है उसके जो क्रोमैटिड्स हैं उसका कुछ पार्ट इधर वाले क्रोमोसोम के पास आ जाएगा। तो अगर मैं आपको ये ऐसे दिखाऊं डिफरेंट कलर से, मान लो ये वाला क्रोमोसोम है ये, जिसने क्या करी है, ओवरलैपिंग करी है, ठीक है। अब आप अगर इसको ध्यान से देखोगे तो रेड वाला जो पार्ट है ना वो इस पर्पल वाले के पार्ट में थोड़ा बहुत आ जाएगा। यानी कैसा होगा, ये सेल है, सेल के अंदर ये हमारा क्रोमोसोम है, ये हमारा क्रोमोसोम है और एक हमारा ये रेड वाला क्रोमोसोम है, 1 मिनट, एक हमारा ये वाला क्रोमोसोम है, हो गया, ठीक है। अब इन दोनों में ओवरलैपिंग हुई थी तो पर्पल वाले का कुछ पार्ट इसके पास आ गया होगा, पर्पल वाले का कुछ पार्ट इसके पास आ गया होगा यहां पर इस क्रोमैटिड पर, और रेड वाले का कुछ पोर्शन पर्पल वाले क्रोमोसोम के ऊपर चला गया, ये वाला, ये वाला है, ये दोनों क्या है, होमोलोगस क्रोमोसोम। ये जो एक्सचेंज हो गया ना थोड़े थोड़े से यूनिट का, इसी को हम क्रॉसिंग ओवर बोलते हैं, ठीक है। ये होता है बेसिकली रेप्लिकेशन, है ना, इसको हम क्या बोलते हैं, रेप्लिकेशन बोलते हैं। और यही प्रोसेस है जिसकी वजह से दो सिबलिंग्स एक दूसरे से अलग दिखते हैं, दो सिबलिंग्स भी एक दूसरे से अलग अलग दिखते हैं। ऐसा क्यों मैडम? क्योंकि ये क्रॉसिंग ओवर हुई थी, कुछ एक चेंज आ गया क्रोमोसोम में, ठीक है। तो आखिरी में जब आप इसको देखोगे, जब इसका रिजल्ट निकालोगे, ये भी हम आगे चैप्टर में बहुत डिटेल में पढ़ने वाले हैं, जब इसका रिजल्ट निकालोगे तो आपको मिलेगा ये वाला क्रोमोसोम बिल्कुल अलग रहेगा। अभी देखो जब ये साथ में है तो ये क्रोमैटिड है, अलग अलग में ये क्रोमोसोम रहेंगे, ये भी मैं आपको समझाऊंगी कैसे। बट अभी ये ध्यान रखो, ये वाली कॉपी अलग निकलेगी, ये वाली कॉपी बिल्कुल अलग निकलेगी, इस कॉपी की इंफॉर्मेशन बिल्कुल अलग, इस कॉपी की इंफॉर्मेशन बिल्कुल अलग, क्योंकि चारों में कुछ चेंजेस हैं। तो ये चारों जब अपनी अपने आप इंडिविजुअल क्रोमोसोम फॉर्म करेंगे या इंडिविजुअल सेल में जब ये चारों सेपरेट होके चले जाएंगे तो एक अलग ही इंफॉर्मेशन के साथ जाएंगे। This is crossing over. ये जो सिनेप्टोनेमल कॉम्प्लेक्स बनने के बाद ये जो क्रॉसिंग ओवर हो गई कि कुछ कुछ हिस्सा एक्सचेंज हो गया दोनों का, उसको हम क्रॉसिंग ओवर बोलते हैं। Process of reciprocal exchange of segment, एक सेगमेंट ही एक्सचेंज हो गया, इसका सेगमेंट यहां चला गया, इसका सेगमेंट यहां आ गया, बिटवीन नॉन सिस्टर क्रोमैटिड। अब सिस्टर क्रोमैटिड और नॉन सिस्टर क्रोमैटिड क्या होता है, अगर मैंने ये नहीं बताया तो मेरा दिल नहीं मानेगा। देखो ये एक क्रोमोसोम है, this is one chromosome, ठीक, ये इसका स्ट्रक्चर, ठीक है, डीएनए। जब इसने रेप्लिकेशन किया होगा तो रेप्लिकेशन के दौरान ये ऐसे अपने डीएनए की कॉपी बनाएगा, क्योंकि डीएनए की तो टेंडेंसी है ना कॉपी बनाने की, तो इसने डीएनए की कॉपी बनाई, तो जब इसने डीएनए की कॉपी बनाई तो ये कॉपी बन गई, फिर इसने फॉर्म कर लिया ये स्ट्रक्चर, ठीक है, और यहां पर सेंट्रोमियर से ये अटैच है, ठीक है। तो बेसिकली पहले ये कैसा था, ऐसा था, ये ऐसा था। So this was one chromosome, this was one chromosome. फिर इसने अपना रेप्लिकेशन किया, फिर ये क्या है, replicated chromosome, replicated chromosome, replicated chromosome, ठीक है। अब इसमें से ये जो दो अलग अलग दिख रही हैं, इन दोनों को हम क्या कहते हैं, इन दोनों को हम कहते हैं सिस्टर क्रोमैटिड। ये वाला स्ट्रक्चर, ये और ये दोनों क्या कहलाती हैं, सिस्टर क्रोमैटिड्स। ये दोनों क्या कहलाती हैं, सिस्टर क्रोमैटिड्स, ठीक है। और इसी तरीके से इसका एक होमोलोगस क्रोमोसोम रहा होगा, तो होमोलोगस क्रोमोसोम मान लो एक ये था, तो ये इसका डीएनए था, इसने भी सिमिलरली, अभी ये एक क्या है, ये एक क्रोमोसोम है, मान लो मैं इसको ले लेती हूँ, ये अभी ऐसा था, ये एक क्रोमोसोम है, this is one chromosome, ठीक है, this is one chromosome. अब इसने क्या करा, रेप्लिकेशन किया, तो ये इसने एक डीएनए की कॉपी बनाई, ठीक है, रेप्लिकेशन हुआ, डीएनए की कॉपी बनी, तो ये एक क्रोमोसोम बन गया। और यहां पर एक सेंट्रोमियर है, तो ये दोनों क्या हो गए, ये दोनों भी हो गए सिस्टर क्रोमेटिड्स। क्या हो गए ये, सिस्टर क्रोमेटिड्स हो गए, ठीक है। लेकिन इन दोनों होमोलोगस क्रोमोसोम के जो क्रोमेटिड्स हैं इनको देखोगे तो आप इस वाले को और इस वाले को तो सिस्टर क्रोमेटिड नहीं बोल सकते, तो ये क्या कहलाएगा, ये वाला और ये वाला और ये वाला, ये दोनों मिलाकर क्या कहलाएंगे, नॉन सिस्टर क्रोमेटिड्स। ये दोनों है नॉन सिस्टर क्रोमेटिड्स, ठीक है। दूसरा ये क्या है, this is centromere, और ये वाला क्या है, this is also centromere. Centromere आप ऐसा समझ लो एक रबर बैंड जैसा होता है जो ये दोनों सिस्टर क्रोमेटिड्स को होल्ड करके रखता है। अब आप मुझसे बोलोगे मैम ये बहुत कंफ्यूजिंग लग रहा है, समझ में नहीं आता है कि यार ये पहले एक था, फिर इसने कॉपी बनाई, तो अब तो इसमें दो दो स्ट्रक्चर दिख रहे हैं, फिर भी हम इसको कह रहे हैं कि ये एक ही क्रोमोसोम है। ये सिर्फ अपनी कॉपी रख रहा है, क्रोमोसोम एक ही है, ठीक है। और ये दोनों आर्म्स जो इसमें दिख रहे हैं, इस एक को हम क्रोमेटिड कह रहे हैं, तो ये है हमारी सिस्टर क्रोमेटिड। अब इसमें होता क्या है, ध्यान से सुनना है, इसमें होता क्या है। ये जो सिस्टर क्रोमेटिड है, इसमें सिस्टर क्रोमेटिड में एक चीज मुझे आपको क्या बतानी थी, हाँ, आपको कैसे पता चलेगा कि क्रोमोसोम नंबर कितना है? अगर आपको कभी भी ये पता लगाना है कि क्रोमोसोम नंबर कितना है, ठीक है, क्रोमोसोम नंबर अगर पता लगाना है, ठीक है, तो आपको कैसे पता चलता है? आपको अगर काउंट करना है कि क्रोमोसोम कितने हैं और कंफ्यूज हो रहे हो आप क्रोमेटिड क्रोमेटिड क्रोमोसोम क्रोमोसोम देख के, तो हमेशा क्या देखना चाहिए, हमेशा see for the centromere. Centromere, centromere क्या है अभी मालूम है ना? सेंट्रोमियर क्या है? 1 मिनट, हाँ, सेंट्रोमियर क्या है? ये जो बीच का ये बैंड है ना, this is centromere. आप हमेशा इस सेंट्रोमियर को देखना, क्रोमोसोम नंबर आपको पता चल जाएगा सेंट्रोमियर नंबर से। जितने क्रोमोसोम होंगे उतने ही सेंट्रोमियर होंगे, इतनी बात याद रहेगी। तो कभी भी अगर आपको दिया रहे ऐसा कुछ क्वेश्चन में या किसी स्ट्रक्चर में आपको बताना हो कि कितने क्रोमोसोम है, तो क्या काउंट करोगे आप? काउंट करोगे कि क्रोमोसोम, हाँ, आप काउंट करोगे सेंट्रोमियर कितना है, ठीक है। तो अगर आपको सेंट्रोमियर पता चल जाता है तो आप बता सकते हो कि क्रोमोसोम कितना है। सो सेंट्रोमियर सेंट्रोमियर नंबर कितने हैं is equal to chromosome number कितने हैं, क्रोमोसोम नंबर कितने, ठीक है। इतनी बात समझ में आ गई। चलिए अब हम अपने पॉइंट पर आते हैं। हम पढ़ रहे थे क्रॉसिंग ओवर, तो मैंने आपसे कहा जहां पर रेसिप्रोकेट हो गया, रेसिप्रोकल एक्सचेंज हो गया सेगमेंट्स का, दो सिस्टर क्रोमेटिड्स के बीच में जब सेगमेंट एक्सचेंज हुए तो नॉन सिस्टर क्रोमेटिड्स में हुए, तो नॉन सिस्टर क्रोमेटिड कौन कौन था? नॉन सिस्टर क्रोमेटिड था ये दोनों, इसका कुछ पोर्शन इसके पास आ गया, इसका कुछ पोर्शन इसके पास आ गया, तो हमने क्या कह दिया कि क्रॉसिंग ओवर हो गई है, ठीक है, of homologous chromosome following synapsis, synapsis के बाद जो हुआ होगा, that synapse is अलग and this synapsis is different, ठीक है। नोट कर लो इसको, डन, नोट कर लिया। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं और स्टार्ट करते हैं। अच्छा नहीं, अभी हमारे पास दो और हैं, एक है चैज़मेटा और दूसरा है टर्मिनलाइजेशन, ठीक है। What is chiasmata? There, these are the X-shaped structures formed at the region of crossing over between homologous chromosome. एक X shape structure जो बन रहा है, ये जब क्रॉसिंग ओवर हुई थी, ठीक है, ये इसके साथ जब क्रॉसिंग ओवर हुई थी तो ये जो X shaped structure बन गया ना यहाँ पर, इसी को हम बोल रहे हैं कियास्मेटा, ठीक है। नेक्स्ट है terminalization. So it is the movement of chiasmata to the tips of the homologous chromosome during diakinesis. Terminalization क्या होता है? जब ये जो कियास्मेटा है ये मूव हो जाए at the tip of the chromosome. ये क्या हुआ था, टिप ऑफ the chromosome पर मूव हो गया था ना, यहाँ पर टिप पर आ गया था, ठीक है। तो वो जो टिप पर आ जाता है तो हम उसे कहते हैं अभी टर्मिनलाइजेशन, मतलब हमने टर्मिनेट कर लिया प्रोसेस, ये हमारा ऑलमोस्ट कंप्लीट है कि रेप्लिकेशन हो चुका है, ठीक है। तो रेप्लिकेशन से जो चेंजेस आए हैं वो ये टिप पर ये सेगमेंट चेंज होने से चेंजेस आए हैं, तो उसे हम कहते हैं टर्मिनलाइजेशन, ठीक है। तो अभी आपको ये वाले टर्म्स भी लिखने हैं, आप ये वाले भी लिख लीजिए। अब मेरी एक बात ध्यान रखना, ये जितने भी मैंने आपको कीवर्ड्स पढ़ाए हैं, अगर आपको ये समझ में आ गए हैं क्लियरली तो बहुत अच्छी बात है, है ना, आ ही गए होंगे। और अगर कहीं एक आध जगह आपको ऐसा लगता है कि नहीं मैम ये वाला पॉइंट मुझे क्लियर नहीं है, कोई बात नहीं, आप पूरा सेशन देखो, आपको पूरी cell cycle में इस एक एक वर्ड को मैं समझा दूंगी, लेकिन थोड़ा आपको प्रीवियसली आइडिया रहेगा कि क्या वर्ड यूज कर रहे हैं, ठीक है। इतनी बात क्लियर हो गई। चलिए आगे देखते हैं। अब हम स्टार्ट करेंगे cell cycle, ठीक है। तो चलो cell cycle को स्टार्ट करते हैं, ये सब अपन बाद में पढ़ेंगे, पहले अपन ये सब पढ़ेंगे, ठीक है। When I talk about cell cycle, ठीक, cell, what is, 1 minute, When I say cell cycle, तो cell cycle हमने अभी पढ़ा। Cell cycle क्या है? Cell cycle is the sequence of event taking place when one cell forms new daughter cell. एक सेल अपने डॉटर सेल जब बनाएगा तो जो भी इवेंट्स होंगे उसको हम कहते हैं cell cycle. ठीक है, तो बेसिकली ये क्या है? It is the sequence of events. कब sequence of event? When cell divides, when cell divides, जब सेल डिवाइड कर रहा है उस समय जो भी इवेंट्स है हमने उसको कहा कि वो cell cycle है। अब हम हमारा एग्जाम्पल ले लेते हैं। ठीक है, सपोज ह्यूमन बींग्स है, तो ह्यूमन के एग्जाम्पल्स में आपको पता है एक cell cycle कितनी देर चलती है? एक cell cycle चलती है अप्रोक्सीमेटली 24 आवर्स तक। कितनी देर चलती है? अप्रोक्सीमेटली 24 आवर्स तक। और ह्यूमन बीइंग में एक अलग फंडा है, ठीक है, ह्यूमन बीइंग में एक अलग फंडा है, वो मैं आपको यहां बताती हूं। ठीक है, ऑल राइट, ह्यूमन बींग्स की बॉडी में तीन तरह के कहना चाहिए कि फेज, तीन तरह के फेजेस देखने को मिलते हैं। ठीक है, पहला होता है स्टेबल, या स्टेबल नहीं, पहला एक होता है परमानेंट, एक होता है परमानेंट, दूसरा होता है स्टेबल, तीसरा होता है लाइबल। ठीक है, एक सेल जो है वो ये तीन चीजें, तीन कैरेक्टर्स आपको दिखा रहा है। मैडम ये क्या कैरेक्टर है? देखो, कुछ सेल ऐसे होते हैं जो परमानेंट हो चुके होते हैं, जो डिवाइड नहीं करते, तो परमानेंट हो गए हैं, no cells will have no cell division, cells will not show cell division. Cell क्या नहीं करेगा? cell division नहीं करेगा। ठीक है, सेल क्या नहीं करेगा? कोई cell division नहीं करेगा। ठीक है, स्टेबल वाली कंडीशन में क्या होगा? स्टेबल वाली कंडीशन में सेल वो स्टूडेंट है जिसको क्लास में से सस्पेंड कर दिया गया है। सेल वो स्टूडेंट है जिसको क्लास में से सस्पेंड कर दिया गया है। यानी स्टेबल कंडीशन में देखो, स्कूल से निकाल देना और स्कूल से सस्पेंड कर देना दो अलग अलग बातें हैं। अगर स्कूल से निकाल दिया तो वो तो क्या हो गया, परमानेंट बात हो गई, तो परमानेंट तो हम देख चुके। लेकिन अगर सस्पेंड किया है तो टाइम बीइंग सस्पेंड किया है, वापस स्कूल जा सकता है स्टूडेंट, है ना। हालांकि भगवान ऐसा हो ना, पर मान लो कभी ऐसा हो जाता है कि स्टेबल कंडीशन आ जाए, तो उस सिचुएशन में सेल जो है वो रेस्टिंग फेज में रहेगा। सेल कहाँ रहेगा? आराम से रेस्टिंग फेज में रहेगा। वो सस्पेंडेड है cell cycle से, सेल डिवाइड नहीं कर रहा, लेकिन जरूरत पड़ने पे डिवाइड कर सकता है। ये वाला is not going to divide, permanent वाला डिवाइड नहीं करेगा, स्टेबल वाला जरूरत पड़ने पे डिवाइड करेगा। तो ये कैसा है, मान लो अभी ये रेस्टिंग है, ये रेस्टिंग है। और लाइबल में क्या होता है, लाइबल में सेल्स जो होते हैं वो बहुत जल्दी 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 डिवाइड कर रहे हैं, बहुत तेज स्पीड पे डिवाइड कर रहे हैं, ठीक है। सो यहां पर विग्रस डिवीजन होगा, विग्रस डिवीजन होगा सेल का। एग्जाम्पल चाहिए, चलो एग्जाम्पल देख लो। What is the example? Permanent हमारी बॉडी में से चाहिए, न्यूरॉन डिवाइड नहीं करेगा, न्यूरॉन एक समय के बाद डिवाइड नहीं करेगा, तो एग्जाम्पल नर्व सेल, न्यूरॉन, ठीक है। स्टेबल कौन होता है? लिवर के सेल्स। लिवर के सेल्स अगर बीमार पड़ गए, डैमेज हो गए तो डिवाइड करेंगे, वरना डिवाइड नहीं करेंगे। तो यहां पर एग्जाम्पल हो गए लिवर के सेल, लिवर के सेल्स, हेपेटिक सेल्स, ठीक है। लायबल में क्या होगा? लायबल हो गया हमारा एग्जाम्पल स्किन, स्किन के सेल्स जल्दी जल्दी डिवाइड कर रहे हैं, है ना, तो स्किन हो गया, स्किन, स्किन के सेल्स, ठीक है, एपिडर्मिस के सेल्स, ठीक। पहले आप ये वाला पोर्शन नोट करो, फिर मैं आगे बताती हूँ। कर लिया? तो बेसिकली कहने का मतलब ये है कि हमारी बॉडी में भी तीन तरीके के सेल हैं। एक जो डिवाइड करने में बिल्कुल इंटरेस्टेड नहीं है, डिवाइड नहीं करेंगे। दूसरे जो जरूरत पड़ने पर डिवाइड करते हैं, और तीसरे जो डिवाइड करते रहते हैं। यही कैटेगरी तो स्टूडेंट्स की भी होती है, है ना। एक है जो जिनको पढ़ना नहीं है तो उन्हें नहीं ही पढ़ना है, है ना, उनका आप कुछ नहीं कर सकते, उनको कोई नहीं समझा सकता, ना पेरेंट्स समझा सकते हैं, ना टीचर समझा सकते हैं, दोस्त भी नहीं समझा सकते। इनफैक्ट मैंने ऐसे भी स्टूडेंट्स देखे हैं जो दोस्त ही एक दूसरे से परेशान हो जाते हैं, मैम इसमें बाकी सारी चीजें तो सही है लेकिन ये पढ़ता नहीं है, ये पढ़ाई नहीं करता और मैं भी इसको नहीं समझा सकता, वो परमानेंट हो गए भाई, अब नहीं सुनेंगे किसी की। लेकिन अगर आप स्टेबल देख लो तो एक स्टूडेंट इस प्रकार का होता है, मुझे नहीं पता आप किस कैटेगरी के स्टूडेंट हो, फटाफट बता देना मुझे। एक स्टूडेंट ऐसा होता है जो एग्जाम आता है ना, डर लगता है तो पढ़ लेता है, भले ही साल भर मस्ती करेगा लेकिन लास्ट में पढ़ के बढ़िया नंबर ले आता है, ठीक है। तो ये जरूरत पड़ने पर काम कर रहा है, रेस्टिंग फेज में है, जरूरत पड़ेगी, सेल में कोई प्रॉब्लम आई तो चलो डिवाइड करके नया सेल बना देंगे, तुमको बचा लेंगे, ठीक है। लेकिन एक है विग्रस, लगातार कंसिस्टेंटली लगा हुआ है। बायोलॉजी लेकर अगर उसे नीट क्वालिफाई करना है ना, तो उसका वो जो डिटर्मिनेशन है वो उसको सोने ही नहीं देगा। वो पूरे टाइम लगा रहेगा कि यार मुझे पढ़ना है, मुझे अच्छा करना है, मुझे स्कूल के एग्जाम में भी अच्छा करना है और मुझे अपना नीट के एग्जाम में भी अच्छा करना है। और NCERT exemplar दोनों चीज़ों में यूज होता है, तो ये तो आप स्किप कर ही नहीं सकते। अब इस सिचुएशन में क्या हो रहा है, सेल डिवाइड करता जा रहा है, करता जा रहा है, यानी कि विगरस डिवीजन हो रहा है। स्टूडेंट पढ़ रहा है, रोज पढ़ रहा है, कंसिस्टेंटली पढ़ रहा है। देखो आप हार्डवर्क कितना कर रहे हो उससे ज्यादा इंपॉर्टेंट ये है कि आप कंसिस्टेंट कितने हो। तो ये कंसिस्टेंसी से डिवाइड कर रहे हैं। ये तीन तरीके के सेल्स हैं हमारी बॉडी में, और इन सेल्स को जब डिवाइड करना होता है तो इन्हें कितना समय चाहिए, 24 आवर्स का समय चाहिए। और ये जो cell cycle होती है ना, जिसमें हम कह रहे हैं सीक्वेंस ऑफ इवेंट है, जब सेल डिवाइड करेगा, इसमें दो टाइप के सीक्वेंस होते हैं, इसमें दो टाइप के सीक्वेंस होते हैं। <coughs> सीक्वेंस तो नहीं कहूंगी, पर दो स्टेजेस या दो फेज बेसिकली होते हैं जब हम इसे देखते हैं, ठीक है। और वो दोनों क्या हैं, let's see, वो दोनों क्या हैं भाई। पहला होता है इंटरफेज, पहला होता है इंटरफेज, दूसरा होता है एम फेज। इंटरफेज होता है और एम फेज होता है, ठीक है। तो बेसिकली अगर आप इंटरफेज को देखोगे, अगर आप इंटरफेज को देखोगे तो पता है ये कैसा फेज है, ये वो फेज है जहां पर सेल अपने आप को प्रिपेयर कर रहा है cell division के लिए, ठीक है, प्रिपेयर कर रहा है, लेकिन कोई cell division नहीं होगी, no cell division, no cell division, ठीक है। लेकिन जब आप एम फेज देखते हो तो एम फेज जानते हो कैसा फेज होता है? एम फेज होता है प्रॉपर डिवाइडिंग फेज। यहां पर कोई प्रिपरेशन नहीं होनी, प्रिपरेशन पहले होली, ये एग्जाम का दिन है, तो यहां पर प्रॉपर cell division होगी। तो यहां पर cell division take place, cell division takes place, ठीक है। इसमें से जो लॉन्गेस्ट साइकिल होती है, लॉन्गेस्ट साइकिल तो नहीं बोलेंगे, लॉन्गेस्ट फेज जो होता है, सबसे लंबा पीरियड जिसका होता है वो है interphase. So it has the longest phase, ये सबसे बड़ा फेज है, बहुत टाइम लगता है इसको। लेकिन जो एम फेज है ना वो छोटा सा फेज है, ठीक है। एम फेज है वो स्मॉल फेज है। जैसे मान लो किसी की शादी होने वाली हो, ठीक है, तो या मान लो फेस्टिवल आने वाला हो, दोनों केसेस में आपने देखा है लोग जब शादी करने वाले होते हैं तो कितनी प्रिपरेशन करते हैं। इनफैक्ट हमारे किसी रिलेटिव की शादी होती है तो हम कितनी प्रिपरेशन करते हैं, 4-6 महीना पहले से ये कलर का वो चाहिए, वो कलर का वो चाहिए, प्रिपरेशन ही प्रिपरेशन चल रही है। लेकिन जिस दिन शादी होगी इतनी सारी चीजें जैसे एक दिन के लिए करिए, 3 घंटे में पूरा प्रोग्राम खत्म हो गई शादी। तो प्रिपरेशन चल रही है, 3 घंटे में पूरा प्रोग्राम खत्म, ठीक है। ऐसे ही एग्जाम हो गया, या ऐसे ही मान लो कोई दिवाली हो गई, होली हो गई, कोई भी फेस्टिवल हो गया, ईद हो गई, तो आप बहुत दिन से प्रिपेयर कर रहे हो, फेस्टिवल आने वाला है, आने वाला है, आने वाला है, अब तो ये फेस्टिवल आएगा, बड़ा मजा आएगा। आप प्रिपेयर करते रहे, करते रहे, करते रहे, बहुत समय लग गया, वो फेस्टिवल आया, एक दिन में पूरा हो गया, चला गया। वो इतने दिन की प्रिपरेशन एक दिन में खत्म, ठीक है। तो ऐसे ही प्रिपरेटरी फेज हमेशा लॉन्गर होता है, तो इसको लग जाते हैं, जैसे हमारी साइकिल 24 घंटे की है ना, तो इसको लग जाते हैं 23 घंटे। It takes 23 hours, 23 hours यहां लग गए। तो अब आप समझ गए होंगे बचा हुआ कहां जाएगा, बचा हुआ कहां जाएगा, बचा हुआ जाएगा एम फेज में। बचा हुआ कहां जाएगा, एम फेज में जाएगा। यानी 1 hour, it requires 1 hour। कभी भी किसी चीज की प्रिपरेशन में ज्यादा समय लगता है, लेकिन उस चीज को एक्चुअल फेस करने में बहुत कम समय लगता है, ठीक है। तो इसको पहले नोट कर लो, नोट it down कर लिया, चलिए लिख लिया, ओके। अब हम बात करेंगे ये इंटरफेज और एम फेज में हो क्या क्या रहा है, ठीक है। तो एक थोड़ा वो देख लेते हैं कि क्या क्या होगा, ठीक है। सबसे पहले let's take interphase, interphase, ठीक है। इस साइड हम ले लेते हैं एम फेज, ठीक, एम फेज। अब देखो हमने बोला cell cycle चलती है, यही कहा था कि cell cycle चलती है। Supposingly this is a cell cycle, ठीक है। तो इस cell cycle में एक है इंटरफेज और एक है एम फेज। तो एम फेज होता है कम समय के लिए, ज्यादा समय के लिए होता है इंटरफेज। सही है, बिल्कुल सही है, ऐसा ही होता है। तो देखो मान लो कि ये है एम फेज, ठीक है। कौन सा वाला? ये वाला एम फेज, ठीक है। और बचा हुआ पूरा क्या है? बचा हुआ पूरा है इंटरफेज। लेकिन इंटरफेज के भी अपने पार्ट्स होते हैं, ठीक है। तो क्या क्या पार्ट्स होते हैं? इंटरफेज के पास होता है G1 phase और होता है S phase और होता है G2 phase, ठीक है। तो मैं ये तीनों फेजेस बना लूं यहां पे, चलो बना लेते हैं। This is one part, this is second part, ठीक है। तो देखो ये वाला जो है, ये वाला जो है, ये कौन सा है? This is G1 phase, then this is S phase and this is G2 phase, ठीक है। तो अगर टोटल हम मिला लें, ठीक है, हम अगर टोटल मिला लें तो आपको नहीं लगता, अगर हम इसे टोटल मिलाएंगे तो आपको नहीं लगता ये यहां से लेकर Starting from year to year, यहां तक, यहां तक ये पूरा क्या है, this complete is interphase. और इंटरफेज में एक चीज और आती है, वो है G0 phase, G0 phase, ठीक है, क्वेसेंट फेज भी कहते हैं इसको, G0 phase को, या रेस्टिंग फेज भी कहते हैं। तो इसके बारे में हम बात करेंगे बाद में, पर ये तो देखो टेम्पररी है, बेसिकली ये तीनों रहेंगे, ठीक है। ऐसे ही अगर हम एम फेज में आ जाएं तो एम फेज के अंदर क्या क्या होता है, एम फेज के अंदर होता है, एम फेज के अंदर होती हैं दो चीजें, ठीक है। क्या है वो दो चीजें, मार्क करती हूं मैं, देखना जरा ध्यान से। एक तो ये, दूसरा ये। मैडम क्या है ये, देखो क्या है, देखोगे तो सब समझ में आ जाएगा, ठीक है। पहला है कैरियोकाइनेसिस, कैरियोकाइनेसिस, ठीक है। दूसरा है साइटोकाइनेसिस, कैरियोकाइनेसिस एंड साइटोकाइनेसिस, ठीक है। ये हो गया साइटोकाइनेसिस। अब कैरियोकाइनेसिस के भी अपने कुछ पार्ट्स होते हैं, ठीक है। कैरियोकाइनेसिस के भी अपने कुछ पार्ट्स होते हैं, साइटोकाइनेसिस के भी अपने कुछ पार्ट्स होते हैं, पर बेसिकली मैं आपको ये बता देती हूँ, कैरियोकाइनेसिस होता है न्यूक्लियस का division, division of nucleus, division of nucleus, ठीक है। साइटोकाइनेसिस क्या होता है, Division of cytoplasm, division of cytoplasm. इतनी बात समझ में आ गई, ठीक है। डिवीजन जब न्यूक्लियस का हो तो उसे कैरियोकाइनेसिस कहते हैं, साइटोप्लाज्म का हो तो साइटोकाइनेसिस कहते हैं। अब इसके एम फेज के भी अपने अपने पार्ट्स होते हैं, हम उसके बारे में डिस्कस करेंगे, पर बेसिकली ये पूरा काम होता है G1 phase, S phase, G2 phase और G0 phase. पहले हम इतना पढ़ेंगे, उसके बाद हम डिस्कस करेंगे कि G1, G0, S और G2 क्या है, और फिर हम डिस्कस करेंगे कैरियोकाइनेसिस और साइटोकाइनेसिस में क्या क्या हुआ था। तो पहले बात कर लेते हैं यहां तक, अभी तक हमने जो भी मैंने आपको लिखाया बताया है उसमें क्या क्या आएगा, ठीक है। चलिए यहां से पढ़ेंगे, ठीक है, समझ लेते हैं इसको थोड़ा।
It says process by which, पहले नंबर पे है cell cycle. तो cell cycle कैसा प्रोसेस है? Process by which new cells are formed, एक ऐसा प्रोसेस जिससे नए सेल्स बनेंगे प्री एग्जिस्टिंग सेल से, तो उसे हम कहते हैं cell division. ये तो आपको मालूम है। अब इस प्रोसेस में सेल ग्रोथ होगी, डीएनए रेप्लिकेशन होगा, cell division होगा, ये सारा काम एक ऑर्डर में चलेगा, वो भी साइक्लिक मैनर में चलेगा। तो बहुत सारे इवेंट्स होंगे इसके अंदर साइक्लिक मैनर में, तो उसे हम कहते हैं cell cycle. यानी बेसिकली एक सेल ने जब दूसरा सेल बनाया, एक पुराने सेल ने, प्री एग्जिस्टिंग सेल ने जब नया सेल बनाया, तो इस प्रोसेस में जितनी चीजें हुई कि वो सेल ग्रो करा होगा, फिर उसका डीएनए जो जेनेटिक मटेरियल है वो रेप्लिकेट करेगा, फिर शायद cell division हुआ होगा, तो ये सारे जो प्रोसेस चलेंगे ये एक साइक्लिक मैनर में चलते हैं, तो उसे हम कहते हैं cell cycle. ठीक है, आगे देखिए फेजेस ऑफ cell cycle क्या क्या होते हैं। तो human cells divide approximately once every 24 hour, हर 24 घंटे में डिवीजन हो रहा है। मालूम है हमारी cell cycle को कितना समय चाहिए? 24 आवर्स का टाइम चाहिए, बता दिया था मैंने। Of which cell division proper, यानी कि एम फेज जो होता है, क्योंकि प्रॉपर cell division तो एम फेज में ही होता है, इंटरफेज तो क्या होता है, प्रिपरेटरी फेज होता है। तो जिसमें प्रॉपर एम फेज की अगर हम बात करें तो it last for an hour, वो तो एक ही घंटे का होता है, 1 hour. While remaining is interphase. तो इंटरफेज कितनी देर का होता है? 23 आवर्स का। 23 आवर्स का ये होता है। और जो हमारा एम फेज है, एम फेज कितनी देर का होता है? It is for 1 hour only, it is for only 1 hour, interphase is for 23 hours. Note कर लो इसको, कर लिया। चलिए आगे बढ़ते हैं। इतना तो हमने पढ़ लिया, ये हमें समझ में आ गया। और क्या है? Two major phases in cell cycle. Cell cycle में मैंने दो फेज बताए, क्या क्या बताए? इंटरफेज बताया और एम फेज बताया। तो एक है इंटरफेज, दूसरा है एम फेज। एम यानी कि माइटोसिस फेज भी बोलते हैं, ठीक है। दूसरा इंटरफेज में क्या होगा? What is interphase? So interphase is the most active stage, सबसे ज्यादा एक्टिव स्टेज होती है। Alright, in the cell cycle when the cell prepares for cell division, जहां पर सेल अपने आप को क्या करने वाला है, प्रिपेयर करने वाला है। अब तक तो याद हो गई होगी ये बात, ठीक है। आगे चलो, it consist of 3 sub stages. इसकी अपनी 3 सब स्टेजेस हैं। मैं सब स्टेजेस के बारे में डिस्कस करूंगी। एक बार मैं आपको एम फेज के बारे में थोड़ा बता देती हूँ, ठीक है, फिर हम सब स्टेजेस को डिस्कस करते हैं। तो एम फेज में क्या होता है? This phase represent phase when actual cell division take place. तो मैंने आपको यही बताया था कि एम फेज वो फेज है जहां प्रॉपर cell division होगा और कम समय का है। Actually it is the phase when the replicated DNA is distributed to daughter nuclei. A complicated series of events involve 2 stages. अब इसमें क्या हुआ, ये हमारा पेरेंट सेल था, ठीक है, और ये इसका जेनेटिक मटेरियल था इसके अंदर, ठीक है, ये इसका जेनेटिक मटेरियल रहा होगा। अब ये क्या करेगा, डिवाइड करेगा। ये क्या करेगा, डिवाइड करेगा। सो let's say कि हम सिर्फ ये मान लेते हैं कि इसका जो जेनेटिक मटेरियल रहा होगा सिंपल cell division में, उससे जब इसने दो डॉटर डॉटर सेल्स बनाए, उन डॉटर सेल्स को अपना थोड़ा थोड़ा सा तो जेनेटिक मटेरियल दिया ही होगा, सही है। So actually it is the phase when replicated DNA is distributed. वो फेज जहां पर ये सेल डिवाइड करेगा और अपना रेप्लिकेटेड जो जेनेटिक मटेरियल है वो डिस्ट्रीब्यूट कर देगा, दोनों में आधा आधा बांट देगा। Daughter nuclei in complicated series of event, it involves two stages. और इसकी खुद की टू स्टेजेस होती हैं जो कि मैंने आपको ऑलरेडी बता दी हैं। वो टू स्टेजेस क्या हैं? Karyokinesis and cytokinesis. इतनी बात क्लियरली समझ में आ गई। चलिए अब मैं कैरियोकाइनेसिस के बारे में बता देती हूँ, साइटोकाइनेसिस के बारे में बता देती हूँ, फिर इनका डिटेल में जाएंगे, ठीक है, फिर इनके डिटेल में जाएंगे। सो कैरियोकाइनेसिस में क्या होगा? It correspond to separation of daughter chromosome into two daughter nuclei. Daughter chromosome ने दो डॉटर न्यूक्लियस बना लिए। यानी बेसिकली मैंने आपसे कहा था कैरियन का मतलब क्या होता है, पता है? कैरियन का मतलब ही होता है न्यूक्लियस। तो जब एक न्यूक्लियस से दो न्यूक्लियस डिवाइड कर जाएं तो वो क्या कहलाएगा? कैरियोकाइनेसिस। और साइटोकाइनेसिस में क्या होगा? Division of cytoplasm, division of cytoplasm, cytoplasm split कर जाएगा। You can see it here in this picture. यहां पर आपको दो न्यूक्लियस दिख रहे हैं और वही अभी तक तो सेल में सिर्फ दो न्यूक्लियस बने थे, अब क्या हुआ, बीच में से सेल डिवाइड कर गया और दो नए सेल बना लिए with the nucleus as well as the cytoplasm. So cytoplasm का डिवाइड होना है साइटोकाइनेसिस। Read it one. अब it corresponds to the division of cytoplasm and the separation of two daughter nuclei into two daughter cell. जो अभी तक सिर्फ दो डॉटर न्यूक्लियाई हुआ करते थे, साइटोप्लाज्म के डिवाइड करने के बाद वो क्या बन गए? पूरे पूरे डॉटर सेल बन गए। इतनी बात समझ में आ गई? चलिए लिख लीजिए इतना, फिर हम आगे बात करते हैं। Done, all right. अब हम बात करेंगे इंटरफेज के अंदर आने वाले G1 phase, S phase, G2 phase और G0 phase के बारे में। आइए, ओके, इंटरफेज में हमने क्या क्या पढ़ा, कौन कौन से फेजेस पढ़े वो देखते हैं। पहले हमने पढ़ा कि इंटरफेज में कौन सा फेज आएगा, G1 phase, ठीक है। तो G1 phase में क्या क्या होता है वो देखो। G1 phase में सबसे पहले सेल का जो साइज है वो इंक्रीज हो जाता है, ठीक है। तो size of cell increases, size of cell increases, ठीक है। साइज जो है वो तो इंक्रीज होगा ही होगा, साथ में एक और काम होगा, वो क्या है? Protein synthesis. Protein सिंथेसिस होने लगती है, यानी प्रोटीन बनने लगता है और सेल का साइज हो जाता है इंक्रीज। ये दोनों चीजें कहाँ होंगी? G1 phase में। ठीक, अगर मैं आपको G1 phase दिखाऊं तो देखो G1 phase में it corresponds to interval between mitosis M phase and initiation of replication of DNA, cell grows in size। यानी आपको मालूम है कि मैंने अभी आपको थोड़ी देर पहले बताया था कि यहाँ पर G1 phase होता है इंटरफेज में, G2 phase होता है, S phase होता है और G2 phase होता है, और इसी के बाद क्या आता है? M phase. यानी हम बात कर रहे हैं ये वाले फेज की, हम बात कर रहे हैं ये वाले फेज की। ठीक, तो ये सब तो तैयारियों वाला फेज है। देखो डिवीजन तो नहीं ही हुआ होगा पर कुछ प्रिपरेशन चल रही है, तो उस प्रिपरेशन में ये क्या क्या करता है, सबसे पहले नंबर पे ये अपना सेल का साइज बड़ा कर लेता है और बहुत सारा प्रोटीन बनाने लगता है। बस ये काम करेगा कौन? हमारा cell when it is in the G1 phase. ठीक है, और एस फेज में क्या होगा? सेकेंड एस फेज में क्या होगा? एस फेज में दो बहुत इंपॉर्टेंट काम होते हैं। ठीक है, एक तो डीएनए का इंपॉर्टेंट काम होता है, दूसरा डीएनए का होता है और दूसरा होता है सेंट्रोसोम। ठीक है, क्या काम होता है? देखो एस फेज के अंदर डीएनए भी रेप्लिकेट करता है और सेंट्रोसोम भी रेप्लिकेट करता है। So DNA is going to replicate and centrosome is also going to replicate. ठीक, डीएनए जो है वो कैसे रेप्लिकेट करेगा? ये एक क्रोमोसोम है, ठीक है, इस क्रोमोसोम के ऊपर इसके अंदर इसका डीएनए है, ये इसका जेनेटिक मटेरियल है। अब ये जो अंदर वाला डीएनए आपको दिख रहा है, let me make it with another colour. ये जो आपको इसके अंदर 1 मिनट, ये जो इसके अंदर आपको डीएनए दिख रहा है, ये डीएनए रेप्लिकेट करेगा, कॉपी बनाएगा। तो ये इसने बना ली कॉपी, ठीक है, और ये क्या फॉर्म कर लेगा, ये इसने कॉपी बना ली, ठीक, और ये यहां पर सेंट्रोमियर से जुड़ा हुआ है, ठीक है। तो मतलब हमारे पास सिर्फ ये वाला था, ये वाला जो बना है ये नया बना है, तो ये है तो एक ही क्रोमोसोम लेकिन रेप्लिकेटेड क्रोमोसोम है। ये क्या है? ये है रेप्लिकेटेड Replicated chromosome. ठीक है, क्रोमोसोम का रेप्लिकेशन हुआ, इतनी बात समझ में आई। अब जब ये रेप्लिकेशन हुआ होगा तो आपको पता है जब हम इस सेल को देखेंगे तो हमें क्रोमोसोम नंबर तो एक ही मिलेगा जो कि पहले भी एक था, लेकिन अमाउंट ऑफ डीएनए डबल हो गया। अमाउंट ऑफ डीएनए कितना हो गया? डबल हो गया। इस बात को ध्यान से सुनना, NCERT ने भी बहुत साफ साफ बोलने की कोशिश करी है, पर अक्सर स्टूडेंट्स जब इसे पढ़ते हैं खुद से तो कंफ्यूज हो जाते हैं, इसीलिए इस बात को समझना। मैं आपको ये प्रोसेस वापस से करके दिखा रही हूं जस्ट सो that कि आपको ये अच्छे से समझ में आ जाए। ध्यान से देखो मैंने क्या किया, पूरा ध्यान इधर ही लगाओ, इधर उधर की कहीं किसी बात में कॉन्सेंट्रेट मत करो, किसी बारे में मत सोचो, सिर्फ ये वाला पॉइंट सुन लो जो मैं अभी बता रही हूँ, ये है बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट। एस फेज में, इंटरफेज के एस फेज में जब प्रिपरेशन चल रही होती है तो उस दौरान एक क्रोमोसोम अपने अंदर का जो डीएनए मटेरियल है उसकी कॉपी बना लेता है इस तरीके से। क्या करता है? कॉपी बना लेता है, फोटोकॉपी करा लेता है, रेप्लिकेट कर देता है। ठीक है, तो this is one chromosome only. ये इसने रेप्लिकेशन करके ये इसका क्रोमैटिड बन गया, रेप्लिकेशन करके ये क्रोमैटिड बन गया, और दोनों जुड़े हुए हैं किससे? सेंट्रोमियर से। ठीक, अब ये दोनों क्या हैं? अभी मैंने बताया था थोड़ी देर पहले, अब वापस से मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के बताओ ये दोनों क्या हैं? ये दोनों हैं सिस्टर क्रोमैटिड। क्या है? सिस्टर क्रोमैटिड है, बहुत बढ़िया। अब ये एक क्रोमोसोम है, यानी डीएनए के रेप्लिकेशन में अगर आप देखो तो इंपॉर्टेंट बात यह है कि यहां पर डीएनए के रेप्लिकेशन में chromosome number remains same. Chromosome number कितना रहता है? सेम रहता है, लेकिन क्या बढ़ गया? अमाउंट ऑफ डीएनए बढ़ गया। अमाउंट ऑफ डीएनए डबल्स। ठीक है, अमाउंट ऑफ डीएनए डबल हो गया। तो बहुत सारी बुक्स में अगर आप पढ़ोगे तो आपको लिखा हुआ मिलेगा अमाउंट ऑफ डीएनए तो डबल हो गया और क्रोमोसोम नंबर तो उतना ही रहा। तो यहां पर आपको मिलता है 2C forms 4C। ठीक है, यानी ये जो 2 4 है ना, मतलब आप बस इस पे भी मत ध्यान दो, आप सिर्फ इतना ध्यान दो कि भाई क्रोमोसोम मान लो 2 थे तो अब 4 हो गए, यानी कि डबल हो गया क्रोमोसोम। कभी भी सॉरी डीएनए जो है वो डबल हो गया। क्रोमोसोम नंबर हमेशा सेम रहता है, क्रोमोसोम नंबर रिमेन्स सेम। ये दोनों बहुत इंपॉर्टेंट बातें हैं किसकी? हमारे डीएनए की। कहां पर? एस फेज में। अब आ जाओ सेंट्रोसोम में क्या हुआ होगा। सेंट्रोसोम तो ये था हमारा, ठीक है, this is one centrosome. ठीक है, सेंट्रोसोम का स्ट्रक्चर कैसा होता है? सेंट्रोसोम के स्ट्रक्चर में ये दोनों प्रोटीन के स्ट्रक्चर बनाए रहते हैं और ये कैसे रहते हैं, और ये कैसे रहते हैं, 90 डिग्री पे सिचुएटेड रहते हैं। अब ये जो सेंट्रोसोम है ये क्या करेगा, रेप्लिकेट कर जाएगा, रेप्लिकेट करके अपनी एक और कॉपी फॉर्म कर लेगा, रेप्लिकेट करके अपनी एक और कॉपी बना लेगा। ठीक है, ये इसने अपनी कॉपी बना ली। So the replication of DNA and the replication of centrosome takes place at the S phase. इतनी बात समझ में आ गई। एस फेज में होता है। ये वाला पॉइंट है बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट, इस पर किसी को कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। डीएनए में ये जो बैंड है ना, ये जो बैंड है ये क्रोमोसोम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट बैंड है। इसको हम क्या कहते हैं, सेंट्रोमियर। सेंट्रोमियर पकड़ के रखता है दोनों सिस्टर क्रोमैटिड्स को। ये सिस्टर क्रोमैटिड है क्योंकि एक ही क्रोमोसोम का स्ट्रक्चर रिप्रेजेंट कर रही है। एक ही था, उसने अपनी कॉपी बनाई, दो बन गए। ठीक है, तो अब ये अभी भी आज भी क्रोमोसोम ये एक ही है, बस इसने रेप्लिकेट कर लिया। और जब इसने रेप्लिकेट किया तो क्रोमोसोम नंबर सेल में जितना पहले था अभी भी उतना ही है, बस क्या हुआ है, अमाउंट ऑफ डीएनए बढ़ गया। बहुत बार आप ये पढ़ के कंफ्यूज हो जाते हो कि मैम अमाउंट ऑफ डीएनए कैसे बढ़ जाता है, अमाउंट ऑफ डीएनए कैसे बढ़ जाता है। जब आप रिप्रोडक्शन इन फ्लावरिंग प्लांट्स पढ़ते हो क्लास 12th में, जब आप आगे जाके पढ़ोगे रिप्रोडक्शन वाला चैप्टर और वहां कहीं अगर आपको लिखा हुआ मिल जाएगा ना अमाउंट ऑफ डीएनए डबल्स, तो अमाउंट ऑफ डीएनए कैसे डबल हो सकता है, ऐसे डबल हो सकता है। ठीक है, तो इस तरीके से एस फेज में amount of DNA double, chromosome number उतना ही रहेगा जितना पहले था, और सेंट्रोसोम भी क्या करेगा, and centrosome also replicates. Centrosome क्या करता है, वो भी रेप्लिकेट कर जाता है। इतनी बात समझ में आ गई। चलो इसे भी रीड कर लेते हैं। ठीक है, ये G1 phase तक तो हमें समझ में आ गया था। चलिए एस फेज यानी सिंथेसिस फेज, अभी जो हमने बात करी, period during which DNA replication takes place, DNA replication कर गया। ठीक है, इसके बाद and the amount of nucleic acid doubles. अब इसे पढ़ के कंफ्यूज तो नहीं होगे, अमाउंट ऑफ न्यूक्लिक एसिड क्या हो जाएगा, डबल हो जाएगा। ठीक है, अब हम बात करेंगे G2 phase की। अब हम क्या बात करेंगे, G2 phase की। तो देखो G2 phase में क्या होता है, <clears throat> G2 phase में ना वापस से प्रोटीन सिंथेसिस होगी।
वापस से प्रोटीन सिंथेसिस हो जाएगा, प्रोटीन बन जाएगा, ठीक है। प्रोटीन बनने के साथ साथ कुछ रेप्लिकेशन होगा। इस बात को ध्यान रखना कि जब भी यहां पर रेप्लिकेशन होगा प्रोटीन सिंथेसिस के साथ साथ यहां पर भी कुछ अमाउंट ऑफ रेप्लिकेशन होता है, यहां पर भी यानी कि G1 phase में भी थोड़ा सा रेप्लिकेशन दिखता है, ठीक है। सो कुछ रेप्लिकेशन भी मिलेगा, पर कंप्लीट रेप्लिकेशन यहां नहीं होता। कंप्लीट रेप्लिकेशन कहां होगा? यहां पर। तो यहां पर माइटोकॉन्ड्रिया भी रेप्लिकेट कर जाता है, तो यहां पर mitochondria also replicates, mitochondria replicates, protein भी रेप्लिकेट कर गया, माइटोकॉन्ड्रिया भी रेप्लिकेट कर गया। अब बचा G0 phase. अब क्या बचा? G0 phase. G0 phase. G0 phase में क्या होता है? G0 phase का नाम होता है रेस्टिंग फेज, ठीक है, रेस्टिंग फेज, या फिर बुक्स में इसे क्वेसेंट स्टेज, क्वेसेंट फेज भी कहते हैं। अब इसमें ना कोई एक्टिविटी नहीं होगी, ठीक है, यहां पर कोई भी एक्टिविटी नहीं होगी, तभी तो ये रेस्टिंग फेज है, है ना। तो there will be no replication, no replication taking place over here, ठीक है। एक बात ध्यान रखना, जब भी अगर सेल G0 phase में जाता है तो वो सिर्फ रेस्ट करने गया है। G0 phase में अगर सेल गया है तो वो सिर्फ रेस्ट करने गया है, यानी वो टेम्पररीली सस्पेंडेड है, उसको स्कूल से बाहर नहीं निकाला गया है। तो एक क्वेश्चन इस पर बनता है, ये जो G2 है, ये जो सॉरी G0 phase है, इस G0 phase पर क्वेश्चन बहुत पूछा जाता है। इस G0 phase पर क्वेश्चन पूछते हैं, ठीक है। So this is very important, ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि इस पे क्वेश्चन पूछते हैं। क्या क्वेश्चन पूछते हैं? क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि G0 phase जो है, G0 phase जो है, अगर G0 phase में सेल चला जाए तो क्या उसकी cell cycle कंप्लीट हो गई है या फिर थोड़े टाइम के लिए रुकी हुई है? तो is it complete और it has, और it is complete हो गई cell cycle सेल की, अब सेल कभी डिवाइड नहीं करेगा, या फिर ये टेम्परेरीली रुका हुआ है, या फिर ये टेम्परेरीली रुका हुआ है।
टेम्परेरीली स्टॉप किया इसने, तो इसने पता है टेम्परेरीली स्टॉप किया, इसका जब मन करेगा ये डिवाइड कर जाएगा। जैसे हमारे लिवर के सेल्स, एग्जाम्पल क्या है हमारे लिवर के सेल। मैंने आपसे कहा था कि लिवर के सेल्स जो है वो डिवाइड कर सकते हैं जब उनका मन करेगा, वो डिवाइड कर सकते हैं जब उनका मन करेगा, मतलब जब उनको जरूरत होगी। Actually basically they will divide when needed. ये तभी डिवाइड करेंगे जब नीड हो। लिवर में कोई प्रॉब्लम हो गई है, लिवर खराब हो गया, लिवर के सेल्स खराब हो गए हैं, कुछ कोई इन्फ्लेमेशन हो गया है, ठीक है, तो कोई इन्फेक्शन हो गया है, उस केस में क्या करेंगे भाई, जब देखेगा कि सेल मर रहा है तो मरने थोड़ी छोड़ देगा, क्या करेगा, खुद भी डिवाइड करने लगेगा, नए सेल्स बनाएगा, रिकवर करने की कोशिश करेगा। सो G0 phase में अगर कोई सेल चला जाए तो वो अभी के लिए रेस्ट पर है, उसे क्वेसेंट फेज भी कहते हैं, जहां पर कोई रेप्लिकेशन नहीं होता, पर ये है टेम्पररी एक्शन, थोड़े टाइम बाद अगर जरूरत पड़ी तो ये रेप्लिकेट कर जाएगा। इतनी बात समझ में आ गई। अब मेरा सजेशन ये है कि आप अपने नोट्स में पहले इंटरफेज के बारे में G1 S और G1 और S के बारे में ये लिख लो, लिख लिया। अब G2 और G0 के बारे में लिख लो, लिख लिया। चलिए अब हम इसको रीड कर लेते हैं जितना हमने पढ़ा है। G2 में हमने क्या पढ़ा, during this phase more RNA and protein are synthesized, proteins बनेंगे, RNAs बनेंगे, ठीक है। Preparation for mitosis and for growth of cell, और ग्रोथ ऑफ सेल्स भी यहाँ पर देखने को मिलेगी। एम फेज में जाएंगे अब, ठीक है, अब हम एन फेज में जाएंगे। देखो G0 इस पे मेंशन नहीं है, पर मैंने आपको G0 बता दिया है, तो उतनी बातें G0 की अभी ध्यान रखना, ठीक है। अब हम बात करेंगे एम फेज के बारे में। मैंने आपसे कहा था एम फेज जो है वो दो टाइप का होता है, उसमें दो पार्ट्स होते हैं, एक होता है कैरियोकाइनेसिस और एक होता है साइटोकाइनेसिस। तो आइए हम उसकी बात करते हैं, कैरियोकाइनेसिस और साइटोकाइनेसिस, ठीक है। तो जब भी एम फेज हो, जब भी एम फेज हो तो एम फेज में हमें दो पार्ट्स मिलते हैं। एम फेज में हमें दो पार्ट्स मिलते हैं। क्या है वो दोनों पार्ट? मैंने आपसे कहा था कैरियोकाइनेसिस और मैंने आपसे क्या कहा था, साइटोकाइनेसिस, ठीक है। अब कैरियोकाइनेसिस के भी अपने स्टेजेस होते हैं, कैरियोकाइनेसिस के भी अपने स्टेजेस होते हैं। कैरियोकाइनेसिस के क्या होते हैं, अपने खुद के स्टेजेस। आओ देखें क्या स्टेजेस हैं, ठीक है। 1, ये 4, what are they, क्या है ये? पहला होता है कैरियोकाइनेसिस का पहला फेज होता है। अब इसके अंदर भी 4 डिवीजन है, 4 फेजेस चलेंगे। पहला है प्रोफेज, पहला क्या है? प्रोफेज, दूसरा है मेटाफेज, प्रोफेज, फिर है मेटाफेज, फिर है एनाफेज, और एनाफेज के बाद क्या आता है? टीलोफेज। एनाफेज के बाद आ जाता है टीलोफेज। तो ये फेजेस होते हैं जब भी कैरियोकाइनेसिस होता है। कैरियन का मतलब मैंने क्या बताया था? न्यूक्लियस। तो जब भी न्यूक्लियस डिवाइड करता है, न्यूक्लियस के डिवाइड करने में, न्यूक्लियस के डिवाइड करने में ये चारों चीज देखने को मिलेंगी। तो अब हमें डिटेल में इन चारों बात पर बात करनी है, ठीक है। अब हम प्रोफेज, मेटाफेज, एनाफेज, टीलोफेज के बारे में बात करेंगे। अभी इतनी बात समझ में आ गई, ठीक है। I hope आपको इतनी बातें समझ में आ गई होंगी। 1 मिनट, मैं आपको दिखा दे रही हूँ, ठीक है। देखो ये वाला तो मैंने cell cycle पहले बताई थी, इंटरफेज और एम फेज के बारे में सब कुछ समझा दिया था। फिर हमने बात करी इंटरफेज के बारे में और एम फेज के स्टेप्स के बारे में। इंटरफेज में G1, S, G2, G0 और एम फेज में karyokinesis, cytokinesis. Karyokinesis division of nucleus, cytokinesis is division of cytoplasm. अब हमने एक एक करके उन सारे फेजेस की बात करी, यानी फिर हमने बात करी कि G1 phase क्या है, S phase क्या है, S phase में क्या क्या होगा, G1 में क्या क्या होगा, और उसके बाद G2 में और G0 phase में क्या होगा। यहां तक बात हमने कंप्लीट कर ली। अब बारी है किसकी? अब बारी है एम फेज की। तो हम एम फेज को अब ब्रीफ में डिस्कस करेंगे कि एम फेज के अंदर क्या क्या होगा। तो एम फेज में कैरियोकाइनेसिस और साइटोकाइनेसिस दो स्टेप्स हैं, तो हम पहले ये कैरियोकाइनेसिस वाले स्टेप्स की बात करेंगे, ठीक है। We are going to talk about what will happen in the karyokinesis. Alright, note कर लीजिए इसको इतना, डन, ओके। अब हम बात करेंगे किस बारे में? सबसे पहले प्रोफेज के बारे में, ठीक है। यहां पर दिख रहा है ये वाला प्रोफेज के बारे में बात करेंगे। चलिए, प्रोफेज, प्रोफेज में दो स्टेजेस होती हैं, एक होता है अर्ली प्रोफेज, दूसरा होता है लेट प्रोफेज, ठीक है। So we have two stages in this, we have two stages in this. क्या क्या है वो? अर्ली प्रोफेज, अर्ली प्रोफेज है और लेट प्रोफेज। अर्ली प्रोफेज है और क्या है? लेट प्रोफेज है। कोई दिक्कत इतने में नहीं है ना, ठीक। अब अर्ली प्रोफेज में क्या क्या होगा, ठीक है। इमेजिन करो भाई ये सेल है, सेल है, ये सेल के अंदर न्यूक्लियस है, ये सेल के अंदर न्यूक्लियस है। अभी जो इसका जेनेटिक मटेरियल, जो क्रोमेटिन मटेरियल होगा वो ऐसे ऐसे कुछ पड़ा था सेल के अंदर, ठीक है। तो पहले ये क्या करेगा, पहले ये फॉर्म करेगा होमोलोगस क्रोमोसोम, पहले ये फॉर्म करेगा होमोलोगस क्रोमोसोम, मतलब ये बेसिकली ऐसा तो नहीं दिखने लगेगा, पर हाँ ये है कि अरेंज हो जाएगा, यानी ये कुछ ऐसा हो जाएगा, ये इसका न्यूक्लियस, और ये जो अभी ऐसे पड़ा हुआ था ना, ये कुछ अरेंज होने लगेगा ऐसे, ठीक है। तो होमोलोगस क्रोमोसोम देखने को मिलेंगे, होमोलोगस क्रोमोसोम्स मिल जाएंगे, ठीक है। दूसरा क्या होगा, है ना, दूसरे में क्या होगा, लेट प्रोफेज में क्या होगा, सबसे पहली चीज यहां पर हमारा जो सेंट्रोसोम था वो क्या करेगा, एस्टर बनाने लगेगा, ठीक है, स्पिंडल फॉर्मेशन होने लगेगा उसमें। तो सेंट्रोसोम सेपरेट होगा, रेप्लिकेट तो हो चुका है, सेपरेट होगा, ठीक है। सेंट्रोसोम क्या करने लगा, सेपरेट होने लगा, इस बात का ध्यान रखना, ठीक है। तो एस्टर फॉर्म करने लगेगा, centrosome starts to form ester. Ester क्या होता है, ऑपोजिट पोल्स पर, जिससे फिर बाद में वो स्पिंडल फाइबर्स निकलेंगे। ऑपोजिट पोल पर ये सेंट्रोसोम क्या करेगा, अरेंज हो जाएगा और अपने पास ये फाइबर्स डेवलप कर लेगा इस तरीके से। और ये स्ट्रक्चर आपको कहां देखने मिलेगा, एग्जैक्टली यहां पर। ये स्ट्रक्चर कहां देखने को मिलेगा, एग्जैक्टली यहां पर देखने को मिलेगा। तो इसका सबसे इंपॉर्टेंट फीचर क्या होता है, एस्टर का फॉर्मेशन बड़ा इंपॉर्टेंट फीचर है, क्योंकि आगे सब कुछ उसी से चलेगा। मैं आपको दिखाती हूँ, देखो आगे सब कुछ उसी से चलेगा, एस्टर से चलेगा। कहाँ गया वो, 1 मिनट। देखो यहां पर पहले ये क्रोमेटिन ऐसा था, है ना, तो अब क्या करेगा, प्रोफेज में दोनों चीजें हुई थी, तो ये आपको दिख रहा है, ये स्टार शेप्ड, ये है वो एस्टर जो आगे जाकर देखो ऐसे फाइबर्स बनाएगा। इतनी बात समझ में आ गई ना, बस मेरा काम हो गया, इसके आगे कुछ मत देखो इसको, ठीक है। मैं आपको ये बता देती हूँ। See, so what happens in the prophase, हम प्रोफेज की बात कर रहे हैं, कैरेक्टरिस्टिक और की फीचर क्या है इसके, chromosomal material condense. Chromosomal material condense हो रहा है, ये आपको कैसे समझ में आएगा? अभी ये जो होमोलोगस क्रोमोसोम है, आपको याद है अगर हम कंडेंस होने की बात करें तो डीएनए कंडेंस कैसे होता है, डीएनए क्या करता है, देखो डीएनए ऐसा पड़ा हुआ है, ऐसा स्ट्रक्चर पड़ा हुआ है, ठीक है, बहुत बड़ा सा सारा डीएनए है, लेकिन हमको उसको कम छोटे से स्ट्रक्चर में क्रोमोसोम के अंदर रखना है, तो हम क्या करते हैं, डीएनए की पैकेजिंग करते हैं। जैसे मान लो आपको किसी को कोई गिफ्ट भेजना है तो आप उसको पैकेज करके भेजते हो ना, बस ऐसे उसकी पैकेजिंग होती है। तो पैकेजिंग में प्रोटीन्स इन्वॉल्व होते हैं। प्रोटीन्स कौन से इन्वॉल्व होते हैं, हिस्टोन प्रोटीन इन्वॉल्व होगा। और वो एक आपके 12th class के NCERT में लिखा हुआ है कि बीड ऑन स्ट्रिंग अपीयरेंस देता है, ऐसा लगता है जैसे धागे के ऊपर मोती हो तो मोती की माला जैसा देखने को मिलता है। इस तरीके से पैकेज हो जाता है डीएनए, कंडेंस हो जाता है और फिर इस क्रोमोसोम के अंदर भर जाएगा, है ना। तो क्रोमोसोम जो बने हैं वो कंडेंस हो जाएंगे।
क्रोमोसोम जो बने हैं होमोलोगस वो और कंडेंस फॉर्म में हो जाएंगे। So this is going to be early prophase and this is going to be late prophase, जहां पर एक तो एस्टर का फॉर्मेशन हमने देखा जो बड़ा इंपॉर्टेंट है, और दूसरा ये जो हमने देखा ये क्या है, condense chromosomes starts condensing. Chromosome क्या करे, कंडेंस होने लग गए, और स्पिंडल ने क्या करा है, ऐसा स्पिंडल एस्टर स्टार शेप्ड दिखेगा, ऐसा स्ट्रक्चर बना लिया जिससे आगे जाके मैंने दिखाया था अभी कि स्पिंडल फॉर्म होंगे। तो आपको पता है, आप मानो ना मानो, ये बड़ा इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर होता है कि अगर ये नहीं होगा ना तो आगे काम कुछ नहीं होने वाला। This is very important structure. और मैंने अक्सर स्टूडेंट्स को देखा है एग्जाम में जब वो आंसर लिखते हैं तो क्रोमोसोम कंडेंस होना तो लिख देते हैं पर एस्टर नहीं लिख पाते, और इसी रीजन से मैंने आपको सबसे पहले बताया एस्टर को ध्यान रखो। क्रोमोसोम तो चलो होगा ना कंडेंस, वो तो मालूम है, पर एस्टर को ध्यान रखो, ठीक है। This is very important, ester formation is very important for whole of the cycle. इतनी बात समझ में आ गई। ये सब कुछ कहां हो जाएगा, प्रोफेज में, ठीक। इसके बाद मेटाफेज में क्या होगा, प्रोफेज के बाद आता है मेटाफेज। मेटाफेज में क्या होगा, ये हमारा सेल, और मैं थोड़ा सा बड़ा बना देती हूं ताकि आपको अच्छे से समझ में आए। ये सेल और ये न्यूक्लियस है मान लो, ठीक है, ये न्यूक्लियस है। इसमें क्या होता है, इसके बिल्कुल सेंटर में, बिल्कुल सेंटर में बीचों बीच क्रोमोसोम्स आ जाते हैं और इस तरीके से अरेंज हो जाते हैं। क्रोमोसोम्स आ जाते हैं और इस तरीके से अरेंज हो जाते हैं। अब यहां पर क्या है, यहां पर आपका सेंट्रोसोम जो स्पिंडल बना चुका था, ठीक है, और यहां पर भी होगा सेंट्रोसोम जो स्पिंडल बना चुका था, ठीक है, वो स्टार शेप का स्पिंडल फाइबर अपीयर होने लग गए थे। ये क्या करेगा, ये क्या करेगा कि अपने ये जो क्रोमोसोम्स आपको दिख रहे हैं ना, क्रोमोसोम में देखो यहां पर सेंट्रोमियर होता है, सेंट्रोमियर होता है, सेंट्रोमियर के बाहर, सेंट्रोमियर के बाहर होता है, सेंट्रोमियर के बाहर यहां पर एक और रिंग होती है, ठीक है, उसको हम कहते हैं काइनेटोकोर। उसको हम क्या कहते हैं, this ring is kinetochore, ठीक है। काइनेटोकोर मिल रहा है, मैंने गलत लिख दिया है शायद, काइनेटोकोर मिल रहा है। यहां सेंटर में एक रिंग है जो जैसे ये क्रोमोसोम है, ये क्रोमोसोम है, तो ये वाली जो रिंग है इसको हमने बोला सेंट्रोमियर, इसके बाहर एक और रिंग है उसको बोल रहे हैं काइनेटोकोर, उसको क्या बोल रहे हैं, काइनेटोकोर। अब उस काइनेटोकोर से स्पिंडल फाइबर निकलेगा और अटैच हो जाएगा।
दोनों तरफ से। कहां अटैच हुआ स्पिंडल फाइबर? काइनेटोकोर के पास, ठीक है। यानी मेटाफेज में क्या क्या होता है, मेटाफेज के दौरान क्या क्या होता है? पहले तो क्रोमोसोम ये एक सेंटर में अरेंज हो गए थे, तो chromosomes arrange at the centre और इक्वेटर, ठीक है, सेंटर बोल सकते हो, इक्वेटर बोल सकते हो, है ना। Centre forming metaphase plate, metaphase plate बन गई। तो मेटाफेज प्लेट कहां दिख रही है? ये जो है ना, ये जो सेंटर में अरेंज हुए, this is metaphasic plate, ठीक है। दूसरा क्या हुआ, ये स्पिंडल जो है वो क्रोमोसोम के काइनेटोकोर से अटैच हो गए। तो दूसरा स्टेप क्या है? Spindles attach to kinetochore of the chromosomes, of the chromosomes, ठीक है। काइनेटोकोर के पास आके अटैच हो गए। इतनी बात समझ में आ गई? इतना लिख लिया, लिखो, हो गया, पढ़ लेंगे अभी, आगे बढ़ो। मेटाफेज के बाद क्या होगा? एनाफेज। मेटाफेज के बाद आ जाओ, एनाफेज की बात करें। अब जानते हो एनाफेज के दौरान क्या होगा? एनाफेज के दौरान ये सेल, ये न्यूक्लियस, ये सेल है और ये न्यूक्लियस है, ठीक है। इस न्यूक्लियस के अंदर ये हमारे सिस्टर क्रोमैटिड्स जो हैं, है ना, क्या होगा कि ये एस्टर जो है, ये एस्टर जो है ना यहाँ पे, और यहां पर भी एक एस्टर था, ठीक है, यहां पर भी एक एस्टर था, और इसने क्या करा था, अपने स्पिंडल फाइबर बनाए थे, और इसने भी अपने स्पिंडल फाइबर बनाए थे, और पहले की सिचुएशन में ये ऐसे जुड़ा था, ये ऐसे जुड़ा था, तो ये क्या करेगा, ये अभी ऐसा है मान लो, और एक यहां जुड़ा है, एक यहां जुड़ा है, तो ये क्या करेगा, इन दोनों को पकड़ के खींच देगा, ठीक है। तो एक सिस्टर क्रोमैटिड यहां, एक सिस्टर क्रोमैटिड यहां, एक यहां, एक यहां, ठीक है। तो ये क्या कर रहा है, स्पिंडल फाइबर जो है वो डिटैच कर देगा। ध्यान से सुनना, क्या बोला मैंने, जो हमारे क्रोमोसोम की सिस्टर क्रोमैटिड्स है ना, उसको डिटैच कर देगा, ठीक है। सो इसमें क्या हुआ कि स्पिंडल फाइबर्स शॉर्टन Spindle fibre क्या हो गए, शॉर्ट हो गए, खिंचे ये ऊपर की तरफ। तो अभी जो क्रोमोसोम ऐसे जुड़े हुए थे वो अपार्ट होंगे, ऐसे जो क्रोमोसोम जुड़े हुए थे वो क्या हो जाएंगे, अपार्ट हो जाएंगे। So spindle fibres shorten, spindle fibre के खिंचने से हुआ तो स्पिंडल फाइबर शॉर्ट हो रहा है, and splits, splitting off sister chromatids. I hope now you know what is sister chromatid. These both of them are sister chromatid. दोनों क्या हैं, दोनों सिस्टर क्रोमैटिड है। ठीक है, इतनी बात समझ में आ गई, पक्का आ गई। तो एनाफेज में ये सब हो गया, लिखो, लिख लिया, ओके। आगे बढ़ते हैं, टीलोफेज। टीलोफेज में क्या क्या होगा, ठीक है। टीलोफेज के दौरान सबसे पहली चीज, सिस्टर क्रोमैटिड तो ऊपर चली गई और ये जो हमारा एस्टर है ये भी शॉर्ट हो गया, ये फाइबर और शॉर्ट हो गए और ये हमारे सिस्टर क्रोमैटिड्स हो गए, ये हो गए, ये हो गए, ये हमारे सिस्टर क्रोमैटिड इससे ऐसे जुड़े हुए हैं, मान लो ऐसे बहुत सारे सिस्टर क्रोमैटिड्स रहेंगे, ठीक है। अब होगा क्या कि यहाँ पर सेल ऑर्गेनेलीज वापस से बनने लगेंगी, ठीक है। मतलब जितनी भी चीजें हमारे प्रोफेज में हुई थी वो सब कुछ रिवर्स हो जाएंगी। पहले प्रोफेज में सब डिटैच टूटा वूटा हो गया था और कॉपी होने के लिए तैयार, मतलब कॉपी क्या, आगे बनने के लिए तैयार हो गया था ना, डिस्ट्रीब्यूट होने के लिए। अब क्या होगा कि अब वही चीजें वापस से बनने लगेंगी, ठीक है, वही चीजें वापस से बनने लगेंगी। तो वहां पर क्या होता था, प्रोफेज में जो हमारे क्रोमोसोम्स थे वो कंडेंस हो जाते थे, तो यहां पर क्रोमोसोम्स डीकंडेंस, क्रोमोसोम क्या करे, डीकंडेंस कर गए और cell organelles starts to reappear, cell organelles starts to reappear. Cell organelle क्या करने लगेगी, वापस से दिखने लगेगी, ठीक है, वापस सेल ऑर्गेनेली बन जाएगी। ऑलराइट, अब देखो इतना पढ़ लेते हैं। तो पहले क्या हुआ कैरियोकाइनेसिस में, in mitosis it is completed in 4 stage. यानी ये जो हम बात कर रहे हैं, ये हम किसकी बात कर रहे हैं, ऑब्वियसली माइटोसिस की बात कर रहे हैं। तो ये माइटोसिस में 4 स्टेजेस में होगा। अच्छा, माइटोसिस जो है उसके बारे में भी बताऊंगी, लेकिन सुन लो अभी, अच्छा फिर मैं आगे बता देती हूँ। माइटोसिस जो है जिसकी हम बात कर रहे हैं वो कैसा डिवीजन होता है, इक्वेशनल डिवीजन होता है।
Equational cell division होता है। अब हालांकि मुझे ये बताने की ज़रूरत नहीं है कि माइटोसिस में डिप्लॉइड डिप्लॉइड ही रहेगा, ये तो हम इतनी बार सुन चुके हैं, पढ़ चुके हैं, हम तो कोई एक रिवीजन कर रहे हैं, मालूम है हमको, लेकिन फिर भी मैं बता देती हूँ कि हमारी बॉडी में हर एक सेल जो है वो माइटोटिकली डिवाइड कर रहा है, except the reproductive cells और दी गैमीट्स। गैमीट्स जो है वो मियोसिस के थ्रू डिवाइड करते हैं, क्योंकि उसको क्या करना होता है, क्रोमोसोम नंबर कम करना होता है। हमारी पूरी बॉडी के सेल्स क्या है, डिप्लॉइड, डिप्लॉइड यानी 2 सेट्स ऑफ क्रोमोसोम। लेकिन जब हमारे गैमीट्स बनते हैं तो वो होते हैं हैप्लॉइड। हैप्लॉइड गैमीट्स क्यों बनते हैं कि एक हैप्लॉइड गैमीट दूसरे हैप्लॉइड गैमीट के साथ फ्यूज होता है, एग और स्पर्म एक दूसरे के साथ फ्यूज होते हैं तो फ्यूजन करके फर्टिलाइजेशन कहलाता है और फिर जाइगोट बन जाता है। फ्यूजन होता है यानी फर्टिलाइजेशन प्रोसेस है और क्या बन जाता है, जाइगोट। तो जब हैप्लॉइड हैप्लॉइड मिलेंगे तो ऑब्वियसली डिप्लॉइड बनना है। अब मान लो ये भी डिप्लॉइड होता गैमीट और ये भी डिप्लॉइड होता तो प्लॉइडी आपकी 4 टाइम्स हो जाती। तो ऐसा ऑर्गेनिज्म तो चाहिए नहीं। कैसा ऑर्गेनिज्म चाहिए, डिप्लॉइड ऑर्गेनिज्म। डिप्लॉइड ऑर्गेनिज्म के लिए जो गैमीट्स बनते हैं वो हैप्लॉइड क्यों होते हैं, क्योंकि दोनों आपस में फ्यूज होंगे तो ऑब्वियसली डिप्लॉइड बन जाएगा। लेकिन उसके अलावा बॉडी के सारे सेल्स माइटोटिकली, माइटोसिस के थ्रू डिवाइड करते हैं, which is equational division, यानी कि 2n is going to be 2n even later on. Two sets of chromosome, two sets of chromosome ही रहेंगे, ठीक है। एक बात और बता देती हूँ, आप मुझसे पूछ सकते हो मैम आपने अभी थोड़ी देर पहले मुझे बताया था कि क्रोमोसोम नंबर डबल हो जाता है। मैंने बोला था क्रोमोसोम नंबर क्या होता है, सॉरी क्रोमोसोम नहीं, डीएनए डबल हो जाता है। क्यों? प्रोफेज, मेटाफेज, एनाफेज, टीलोफेज, ये जो जब हम सारी बातें कर रहे थे तो मैंने आपसे कहा था, वो शायद मेरे पास अभी बना हुआ होगा अगर मैंने उसे इरेज नहीं किया है, बट I think मैंने कर दिया इरेज, I don't think कि मैंने उसे रखा है, अगर वो मिल जाए तो बहुत अच्छी बात है। हाँ मिल गया। मैंने आपसे कहा था इंटरफेज जब होगा तो डीएनए जो है उसका अमाउंट डबल होता है, लेकिन क्रोमोसोम का नंबर सेम रहता है। डीएनए डबल हो रहा है, क्रोमोसोम नंबर सेम है। इक्वेशनल डिवीजन में क्रोमोसोम नंबर कैसा मिलेगा, सेम मिलेगा, ठीक है। तो इक्वेशनल डिवीजन में 2n is going to be 2n, 2n is going to be 2n only, ठीक है। इतनी बात समझ में आ गई, 2n 2n ही रहेगा, ठीक है। तो अभी तक मैंने आपको जो कुछ भी समझाया है माइटोसिस के बारे में और प्रोफेज, मेटाफेज, एनाफेज, टीलोफेज इनके बारे में, अब हम इतना पढ़ लेते हैं, उसके बाद आगे बात करेंगे। जैसे माइटोसिस की हम बात करें तो it is with the process in which chromosomes of nucleus undergo longitudinal duplication and their split halves migrate to poles to constitute daughter nuclei identical to each other and also to parent cell. अब मैंने अगर आपको ये बात पहले ही बता दी होती बिना प्रोसेस दिखाए तो आपको लगता अरे मैम क्या क्या बोल गई आप, ऐसे ही लगता। तो देखो अभी मैंने जो कुछ भी आपको बना के बताया ये वही हो रहा है। क्या हो रहा है? It is the process in which chromosomes of a nucleus क्रोमोसोम्स जो है न्यूक्लियस के अंदर, उनमें लॉन्गिट्यूडनल डुप्लीकेशन हुआ, यानी कि वो क्या कर गए, डुप्लीकेट कर गए। फिर वो स्प्लिट हुए हाफ में, हमने स्प्लिट किया था, मेटाफेज स्प्लिट के बाद स्प्लिट कर लिया था, माइग्रेट टू ऑपोजिट पोल, और दोनों काइनेटोकोर से स्पिंडल जुड़ा हुआ था तो एस्टर भी कम होता गया और स्पिंडल भी छोटे होते गए, और क्या हुआ, दोनों ऑपोजिट पोल्स पर चले गए। And they constitute two daughter nuclei, ready to form two daughter nuclei, दो न्यूक्लियस ऑपोजिट पोल पर बनाने के लिए रेडी है, identical to each other and also to the parent nucleus, जो एक जैसा एक दूसरे के जैसे हैं और अपने पेरेंट्स जैसे भी हैं। So it is also known as equational division. इसको इक्वेशनल कहते हैं। क्यों कहते हैं? क्योंकि number of chromosomes in the parent cell and daughter cell is always the same, that is why it is equational division. ठीक है, तो अगर डिप्लॉइड सेल है तो वो डिप्लॉइड ही सेल बनाएगा with the process of mitosis. अगर डिप्लॉइड सेल से हैप्लॉइड बनाना है तो क्या लग जाएगा, मियोसिस। उसकी बात हम बाद में करेंगे, अभी हम माइटोसिस की बात कर रहे हैं। तो ये जो जितना भी सिनेरियो मैंने आपको दिखाया, प्रोफेज, मेटाफेज, एनाफेज, टीलोफेज, ये सारी चीजें किसके बारे में है, माइटोसिस के बारे में। आइए पढ़ते हैं इतना, अभी तक हमने जो पढ़ा है वो पढ़ लेते हैं। कैरियोकाइनेसिस में मैंने बताया कंप्लीट 4 स्टेजेस में होता है, प्रोफेज, मेटाफेज, एनाफेज, टीलोफेज। तो सबसे पहले प्रोफेज की बात करते हैं। प्रोफेज में मैंने आपको क्या बताया था, डीएनए जो है, क्रोमोसोम्स जो है, sorry, chromosome starts to condense and aster formation बताया था। So chromosomes material condense, chromosome material क्या करेगा, कंडेंस होने लगेगा to form compact mitotic chromosome. Each is composed of two chromatids, और दोनों में क्या है, टू क्रोमैटिड्स हैं। These two are sister chromatids, these two are sister chromatids. ये दोनों क्या है, सिस्टर क्रोमैटिड्स हैं, ये और ये दोनों, ठीक है। And each is composed of two chromatids attached together at the centromere. Chromatid है और दोनों बीच में ये वाला जो पोर्शन है इससे जुड़े हुए हैं, this is centromere. इतनी बात तो याद हो गई, सबको याद हो गई पक्का। चलिए आगे बढ़ते हैं, पहले आप इतना लिख लो फिर हम आगे बढ़ेंगे। Done, okay. Now अब हम बात करेंगे नेक्स्ट किसके बारे में, नेक्स्ट हम बात करेंगे सेकेंड स्टेप जो कि था एस्टर का फॉर्म हो जाना। So initiation of assembly of mitotic spindle by the microtubule of the cell cytoplasm. अब ये क्या हुआ, ये जो माइटोटिक स्पिंडल है वो बनने लगेगा माइक्रोट्यूब्यूल्स के थ्रू सेल साइटोप्लाज्म से। तो वो जो एस्टर फॉर्मेशन मैंने बताया था, ये ऐसा स्टार लाइक स्ट्रक्चर समवॉट यहाँ पर दिखने लगेगा आपको, ठीक है, स्टार लाइक स्ट्रक्चर समवॉट दिखने लग जाएगा। लिख के रख लो सेकेंड पॉइंट, लिख लिया, ओके। नेक्स्ट क्या है, मेटाफेज। मेटाफेज पे मैंने क्या बताया था, मेटाफेज प्लेट फॉर्म होगी और जो स्पिंडल फाइबर्स हैं वो अटैच हो जाएंगे काइनेटोकोर वाले रिंग से, ठीक। किसकी काइनेटोकोर वाली रिंग, सेंट्रोमियर के पास जो प्रेजेंट थी, सेंट्रोमियर के पास जो प्रेजेंट थी एक और रिंग जिसने क्रोमोसोम को बांध के रखा था। सो मेटाफेज प्लेट में condensation of chromosome is complete and chromosome are the thickest and shortest in this place. Condensation हो गया कंप्लीट। अब One pole while its sister chromatid attached by its kinetochore to the microtubule of the opposite pole. अब ये जो सिस्टर क्रोमैटिड है वो काइनेटोकोर से अटैच हो गए, ठीक है। उधर पे स्पेलिंग सही कर लेना, CHORE है, काइनेटोकोर is C, kinetochore is, यहाँ पे सही लिखिए, मैंने वहां पर H नहीं लगाया था, ठीक है। सो की फीचर्स क्या होते हैं मेटाफेज के, क्या क्या हुआ मेटाफेज में? तो देखो स्पिंडल फाइबर थे वो काइनेटोकोर के साथ अटैच हो गए, बता दिया था मैंने। दूसरा, chromosomes are move to the spindle equator, chromosome कहाँ आ गए? इक्वेटर पे, यानी कि सेंटर में आ गए थे। Aligned along the metaphase plate, और मेटाफेज प्लेट पर अलाइन हो गए। And spindle fibres of both poles ने क्या करा, पकड़ के रखा, बीच में सारे क्रोमोसोम लाइन अप हो गए और उसको काइनेटोकोर से स्पिंडल ने पकड़ के रख लिया ऑपोजिट पोल से, ठीक है। ये हम देख चुके हैं, लिख लो ये दोनों पॉइंट, डन। नेक्स्ट, फिर हमने एनाफेज देखा, तो एनाफेज में spindle fibre break and centromere of all chromosome split simultaneously. अब क्या हुआ, जो स्पिंडल फाइबर्स थे वो टूटे, ठीक, और half centromere along with one chromatid is now called as daughter chromosome. और हमने क्या देखा था कि ऐसा हमारा जो सेल था, 1 मिनट, जो हमारा सेल था इसके अंदर न्यूक्लियस है, ये न्यूक्लियस है सेल के अंदर का, है ना, ये यहां पर था, ये यहां पर था, ठीक है, और ये सिस्टर क्रोमैटिड्स हो गए, ये सिस्टर क्रोमैटिड्स हो गए, और ये दूर हो गया स्पिंडल, ऐसे ही हुआ था। अब इनका कहना है half centromere along with chromatid, ये जो हाफ सेंट्रोमियर है जिसके पास क्या है, क्रोमैटिड है, तो ये देखो इसके पास भी सेंट्रोमियर, इसके पास भी सेंट्रोमियर, इसके पास भी सेंट्रोमियर, और मैंने आपको बताया था कि सेंट्रोमियर जितने भी होंगे it is equal to number of chromosome, it is equal to number of chromosome. तो अटैच तो काइनेटोकोर था, ठीक है, तो इसके पास इसका अपना सेंट्रोमियर रह गया, इसका अपना सेंट्रोमियर रह गया, इसका अपना सेंट्रोमियर रह गया, इसका रह गया, इसका रह गया, इसका रह गया, ठीक है। तो अब इसने क्या किया, ये सब डॉटर क्रोमोसोम्स बन गए। ये क्या बन गए, क्रोमैटिड्स जब अलग हुए तो अपने अपने सेंट्रोमियर के साथ अलग हुए, तो उसने क्या बना लिया, डॉटर क्रोमोसोम बना लिया। So now the daughter chromosome have been formed. और ये कैसे हुआ, इससे पहले क्या था, इससे पहले था मेटाफेज प्लेट, ऐसे, ठीक है, ऐसे मेटाफेज प्लेट थी, यहाँ पर स्पिंडल अटैच था ऐसे, यहाँ पर और यहाँ पर वो एस्टर बना हुआ था, ऐसे ही था। अब ये तो मेटाफेज था, अब है ना, ठीक। तो मेटाफेज पे ऐसा दिख रहा था। अब ये इसने क्या करा, दोनों सिस्टर क्रोमैटिड को स्प्लिट कर दिया। जब स्प्लिट कर दिया तो किसके साथ स्प्लिट हुए, सेंट्रोमियर के साथ। और अगर सेंट्रोमियर प्रेजेंट है तो वो क्या कहलाता है, क्रोमोसोम। तो ये सब डॉटर क्रोमोसोम बन गए। क्या बन गए, डॉटर क्रोमोसोम बन गए। Now daughter chromosome begin migration towards the pole. अब ये डॉटर क्रोमोसोम और खिसकने लगेंगे, पोल की तरफ जाने लगेंगे, दोनों ऑपोजिट पोल, यहां वाले यहां जाएंगे, यहां वाले यहां जाएंगे, ठीक। सो the key features और की इवेंट्स क्या है, centromere split and chromatid separate. Centromere क्या करा, स्प्लिट किया और क्रोमैटिड सेपरेट हो गए। Now chromatids commence their movement opposite poles. Chromatin क्या करेंगे, ऑपोजिट पोल्स पर चले जाएंगे, ठीक है। नोट करो इतना, डायग्राम के साथ करो तो ज्यादा अच्छा है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट टीलोफेज पे क्या हुआ। सो टीलोफेज मैंने आपसे कहा था it is opposite to anaphase, opposite बिल्कुल। So chromosomes have reached their respective places, chromosome अपनी अपनी प्लेस पर आ गए, यानी कि ये सेल का न्यूक्लियस है अगर, तो यहां पर कुछ क्रोमोसोम आ गए और यहां पर कुछ क्रोमोसोम आ गए, सही है। अब क्या होगा, क्रोमोसोम स्टार्ट their decondensation. अब मैंने कहा था डीकंडेंस होने लगेगा, क्योंकि एनाफेज में, सॉरी प्रोफेज में क्या हो रहा था, कंडेंस हो रहा था। तो यहां पर क्या होगा, उसका ऑपोजिट, ऑपोजिट क्या है, decondensation, and become thin and long, they lose their individuality, individuality खत्म, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, न्यूक्लियोलस, सारे सेल ऑर्गेनेलीज वापस से फॉर्म हो जाएंगे। मैंने कहा था cell organelles reappear, वापस से सेल ऑर्गेनेलीज दिखने लग जाते हैं, cell organelles are going to reappear, ठीक है। इतनी बात समझ में आ गई। चलिए इसको लिख लीजिए। तो देखो ये वाला जो पॉइंट है इसमें कंफ्यूज मत होना, जैसे न्यूक्लियर मेम्ब्रेन बन जाएगी, न्यूक्लियोलस बन जाएगा, गोल्जी कॉम्प्लेक्स बन जाएगा, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम बन जाएगा, सब कुछ रीअपियर हो जाएंगे, they start to develop again. लिख लो इतना, डन, ऑल राइट। आगे बढ़ते हैं। Key features of telophase plate क्या है? Chromosome cluster at opposite spindle pole and their individuality is lost. कोई एक इंडिविजुअल नहीं दिख रहा, सब ऐसे घुल मिल गए ऑपोजिट पोल पे जाके। Nuclear envelope assemble around the chromosome cluster. अब भाई क्रोमोसोम बन गया तो उसके बाद उसके पास क्या बनना जरूरी है? न्यूक्लियर एनवेलप, ठीक है। क्लास 8 में पहली बार पढ़ लिया था न्यूक्लियर एनवेलप सेल वाले चैप्टर में, कि न्यूक्लियर एनवेलप में डबल मेम्ब्रेन स्ट्रक्चर होगा, बीच में न्यूक्लियर पोर होंगी, ये सब पढ़ा था। न्यूक्लियोलस था, न्यूक्लियोसोम था, तो वो न्यूक्लियर की जो बाहर की एनवेलप थी, जो मेम्ब्रेन थी, it develops, it assembles, ठीक है। And nucleolus, Golgi bodies, endoplasmic reticulum, यानी कि cell organelles are formed, cell organelles बन जाते हैं, ठीक। तो ये हो गए की फीचर्स, लिख लिए टीलोफेज के। तो यहां पर हमने पीमैट तो मतलब प्रोफेज, मेटाफेज, एनाफेज, टीलोफेज क्या कर लिया, कंप्लीट कर लिया। अब बात है साइटोकाइनेसिस की। कैरियोकाइनेसिस आपका पूरा हो गया, जो हमारा कैरियोकाइनेसिस है वो पूरा हो गया। बात समझ में आई? मैं एक बार कैरियोकाइनेसिस की आपको पूरी पिक्चर दिखा देती हूँ, ठीक है। कैरियोकाइनेसिस में क्या क्या हुआ था, कैरियोकाइनेसिस में क्या क्या हुआ था? पहले पे प्रोफेज चला, ठीक, दूसरे पे मेटाफेज चला, ठीक, तीसरे पे एनाफेज, और उसके बाद हमारे पास क्या था? टीलोफेज। ये सब बात हम किसकी कर रहे हैं? माइटोसिस की, ठीक। क्या क्या होगा प्रोफेज को अगर आप देखोगे तो प्रोफेज में मैंने आपको बताया एक अर्ली है और दूसरा लेट है। अर्ली प्रोफेज और लेट प्रोफेज था, ठीक है। क्या होगा प्रोफेज में? जो क्रोमोसोम है वो कंडेंस होगा, क्रोमोसोम कंडेंस हुआ। क्रोमोसोम कंडेंस होने के बाद क्या करेगा? पहले तो बिल्कुल धागे धागे जैसा था, फिर उसने होमोलोगस बनाया, उसके बाद क्रोमोसोम कंडेंस हुआ होगा। क्रोमोसोम कंडेंस होने के बाद जो वो स्पिंडल है, स्पिंडल फाइबर का जो स्ट्रक्चर है, ठीक है, एस्टर दिखने लगेगा, एस्टर बनने की कोशिश होने लगेगी, एस्टर बनने की कोशिश, ठीक है। इसके बाद मेटाफेज पर आओ। मेटाफेज पर क्या हुआ? क्रोमोसोम्स अरेंज हो गए, और क्रोमोसोम कहां पर अरेंज हुए? इक्वेटर पर अरेंज हो गए, इक्वेटर पर अरेंज हो गए, तो हमने उसे क्या बोला? मेटाफेज प्लेट, मेटाफेज प्लेट बोला। इसके बाद क्या हुआ? इसके बाद मेटाफेज पर ही spindles attach, spindle attach to kinetochore, spindle kinetochore से जुड़ गया, ठीक। अब क्या होगा? अब काइनेटोकोर दूर भागेगा, ठीक है, काइनेटोकोर Core separate with kinetochore. क्या करा? सेपरेट हो गया। किसके साथ सेपरेट हुआ? काइनेटोकोर वो तो रिंग थी क्रोमोसोम की, वो किसके साथ सेपरेट हुई? अपना अपना क्रोमेटिड लेके, विथ क्रोमेटिड्स। और क्योंकि काइनेटोकोर जुड़ा है, है ना, तो क्या रहा होगा साथ में? इसके साथ सेंट्रोमियर भी रहा होगा। तो क्योंकि सेंट्रोमियर प्रेजेंट है, काइनेटोकोर प्रेजेंट है और फिर क्रोमेटिड जुड़ा हुआ है, तो सेंट्रोमियर और क्रोमेटिड साथ में है, तो अब हम इसको क्या बोल सकते हैं? डॉटर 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 क्रोमोसोम। क्या बोलेंगे? डॉटर क्रोमोसोम बन गया। ठीक है, चलो बहुत बढ़िया भैया, डॉटर क्रोमोसोम बन गया। अब ये क्या करेगा? डॉटर क्रोमोसोम पोल की तरफ भागने लगेंगे। डॉटर क्रोमोसोम स्टार्ट्स टू क्या करेंगे? स्टार्ट्स टू क्रोमोसोम, जो डॉटर क्रोमोसोम है वो ऑपोजिट पोल पर अरेंज होने लगेंगे। Starts arranging at opposite poles. और जो स्पिंडल है वो क्या हो गए? शॉर्टन। स्पिंडल भी शॉर्ट हो गए, स्पिंडल शॉर्टन। टीलोफेज में क्या होगा? ऑपोजिट होगा प्रोफेज का। तो टीलोफेज में जो क्रोमोसोम पहले कंडेंस हो गए थे वो डीकंडेंस हो गए। क्रोमोसोम डीकंडेंस, क्रोमोसोम क्या करे? डीकंडेंस हो गए। इसके बाद क्या हुआ? ऑपोजिट पोल पर आ गए, arrange at opposite poles, opposite pole पर अरेंज हो गए। ठीक है भैया, हो गए। और क्या हुआ? सेल ऑर्गेनेलीज वापस आ गई। ठीक है, cell organelles reappear, cell organelle वापस आ गई। जैसे न्यूक्लियर मेम्ब्रेन आ गई, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम आ गया, गोल्जी कॉम्प्लेक्स आ गया, everything came back. So this entire thing has happened. ये चार फेजेस हो गए, इजी हो गया, इससे ज्यादा इजीएस्ट फॉर्म और कुछ नहीं होगा, इतना हो गया। तो ये हमारा कैरियोकाइनेसिस हो गया, यानी कि न्यूक्लियस का डिवीजन हमने कर दिया। क्या कर दिया? न्यूक्लियस का डिवीजन। ठीक है, लिख लिया इतना, लिखना चाहो तो लिख सकते हो। आगे बढ़े, चलिए।
अब साइटोकाइनेसिस क्या है? साइटोप्लाज्म का division. So it is division, अब तक याद हो जाना चाहिए, division of cytoplasm, it is the division of cytoplasm, cytoplasm का डिवीजन है। The process of division of cytoplasm where the two daughter nuclei become separated into two daughter cells. अब भाई देखो, यहां पर एक सेल था, ये एक न्यूक्लियस था, ये एक न्यूक्लियस बन गया था ऑपोजिट पोल पर, और पूरा का पूरा सेल ऐसा रहा, पूरा का पूरा सेल ऐसा रहा। तो यहां पर अपने ये क्रोमोसोम डीकंडेंस हो गए, सेल ऑर्गेनेलीज रीअपियर हो गए, है ना, ये बन गया, और यहां पर भी हो गया, यहां पर भी सेल ऑर्गेनेलीज भी बनने लगे, सेल ऑर्गेनेलीज भी बनने लगे, ठीक है। अब क्या बचा है? अब बचा है कि ये यहां से और यहां से भी डिवाइड हो जाए, यानी कि इसके अंदर ये जो साइटोप्लाज्म भरा हुआ है, ठीक है, ये साइटोप्लाज्म क्या हो जाए, स्प्लिट हो जाए। So this cytoplasm is required. अब जैसे ही ये साइटोप्लाज्म यहां से स्प्लिट होगा, जैसे ही ये टूट जाएगा, तो ये क्या बन जाएगा, ये अलग से एक सेल बन गया और ये अलग से एक सेल बन गया, ठीक है। देखो, the process differs in animal and plant, दोनों में अभी मैंने आगे दिखाया था, एनिमल में होगा तो ऐसा होगा, ये एनिमल में हो गया, और अगर प्लांट में होगा तो प्लांट में क्या बना लेगा, सेल प्लेट बना लेगा। सेल प्लेट जो आगे जाके मिडिल लैमेला बनेगा, जिससे सेल वॉल का प्रीकर्सर दिख जाता है, ठीक है। तो सेल, ये तो एनिमल का है, है ना। प्लांट का अगर सेल है तो उसमें क्या होगा, प्लांट के सेल में क्या होगा, यहीं बना दूं, ठीक है, यहीं बना देती हूँ। प्लांट के सेल में ये सेल है, तो ये इसका न्यूक्लियस बना था, ये इसका न्यूक्लियस बना था, है ना, ये इसका रहा होगा, ये इसका रहा होगा। अब इसमें क्या होता है, बीच में यहां पर टुकड़े टुकड़े करके एक प्लेट बनना चालू हो जाती है। इसको हम क्या कहते हैं, इसको हम कहते हैं सेल प्लेट। इसे हम क्या कहते हैं, सेल प्लेट। और यही आगे जाकर क्या बनती है, मिडिल लैमेला, मिडिल लैमेला, यही आगे जाकर मिडिल लैमेला बन जाएगी। इतनी बात समझ में आ गई। तो this is how the cytoplasm divide. इसका साइटोप्लाज्म ऐसे ऐसे फटता है और इसका साइटोप्लाज्म अंदर की तरफ फटता है, ठीक है। दोनों बात समझ में आई। एनिमल सेल और प्लांट सेल में एनिमल सेल का जो cell division है वो ऐसे करता है, और मतलब साइटोप्लाज्म का डिवीजन, और जो प्लांट का सेल है वो ऐसे करेगा। तो यहां से फिर इसकी सेल वॉल बन जाएगा, प्रिकर्सर है ये सेल वॉल का, ठीक है। अरे वापस ही चला गया ये तो, हाँ, ये क्या करेगा, बीच में से डिवाइड हो जाएगा। इतनी बात समझ में आ गई, साइटोकाइनेसिस। ओके, आगे बढ़ते हैं, लिख लिया। नेक्स्ट, सिग्निफिकेंस क्या है माइटोसिस, कहां कहां सिग्निफिकेंस है माइटोसिस का? तो यार हमारी बॉडी का हर सेल तो इसी से डिवाइड कर रहा है, हर सेल इसी से डिवाइड कर रहा है। देखो इस चीज को समझो कि Listen to this, what happens is, हम एक ऑर्गेनिज्म की अगर बात करें, अपनी ह्यूमन बीइंग्स की, ठीक है, तो हमारे पास जो हमारी बॉडी है, उसके सारे सेल्स, ऑल सेल्स, ठीक है, वो कैसे हैं? डिप्लॉइड है, डिप्लॉइड है, टू सेट ऑफ क्रोमोसोम्स। जब ये डिवाइड करते हैं, when they divide, तो इन्हें बाकी सेल्स भी बनाने हैं। फॉर एग्जाम्पल स्किन को अपने सेल बनाने हैं, स्किन को अपने सेल बनाने हैं। आरबीसी 120 डेज में टूट रहा है, एक दो हफ्ते में तुम्हारा डब्ल्यूबीसी भी टूट रहा है, उसको भी तो बनना पड़ेगा, ठीक है। तो ये सारे सेल्स जो बन रहे हैं वापस से, वो कैसे बनने चाहिए? ऑल सेल्स ऑफ बॉडी कैसे बनने चाहिए? ऑब्वियसली डिवाइड करके वो भी डिप्लॉइड बनने चाहिए, टू सेट्स ऑफ क्रोमोसोम वाले। And for this purpose the division which is required is mitosis. Mitosis जो हमने अभी पढ़ा, ठीक है। तो अगर मैं इसका सिग्निफिकेंस पूछूं, भाई क्या काम करता है बॉडी में माइटोसिस का प्रोसेस, तो भाई बॉडी के सारे सेल्स माइटोसिस से बन रहे हैं, सारे सेल्स माइटोसिस से बन रहे हैं। जहां पर भी हमें प्लॉइडी सेम रखनी हो, mitosis keeps the ploidy same, mitosis keeps the ploidy same, यानी क्रोमोसोम नंबर इक्वल रखता है। And that is why it is called as equational division, equational division, equational division. याद हो गया? अभी यही याद करना है, ठीक है। तो माइटोसिस का क्या काम है आपको पता है? जब किसी को कैंसर हो जाता है, चाहे बॉडी के किसी भी पार्ट में हुआ हो, तो आपको पता है कि कैंसर हो जाए अगर बॉडी में किसी को भी, तो वहां पर एग्जैजरेटेड ग्रोथ होती है, बहुत एग्रीवेट हो जाता है cell cycle, जल्दी जल्दी सेल डिवाइड्स कर रहे हैं। वहां पर कौन सा प्रोसेस लग रहा है? Mitosis. There also the mitosis takes place. तो बेसिकली बात यह है कि बॉडी के अंदर जितना भी प्रोग्राम चल रहा है ना, सारा माइटोसिस से चल रहा है, एक्सेप्ट वन, एक्सेप्ट वन। कौन है वो वन? फॉर्मेशन ऑफ गैमीट्स, ठीक है। यानी कि एग बनना हो या स्पर्म बनना हो, तो वो वाला हमारा इससे माइटोसिस से नहीं बनेगा। वाई? क्योंकि जो गैमीट्स होते हैं वो नेचर में हैप्लॉइड होते हैं, तो भाई ये हैप्लॉइड नहीं बना सकता, ये डिप्लॉइड को डिप्लॉइड ही बना सकता है। हाँ, अगर एक बार हैप्लॉइड सेल इसको मिल जाए तो उसके अंदर हैप्लॉइड का हैप्लॉइड बना देगा, भाई जितना इसको दोगे उतना ही काम करेगा, कुछ अपने मन से कम ज्यादा नहीं करता, ठीक है। सो this is clear. अब सिग्निफिकेंस देखो इसका। पहला कहता है मल्टी सेल्यूलर ऑर्गेनिज्म की अगर बॉडी है, मल्टी सेल्यूलर की बॉडी अगर है तो बॉडी ग्रोथ is by, हमारी बॉडी में ग्रोथ हो रही है ना, तो ग्रोथ कैसे हुई?
हमारी बॉडी में ग्रोथ कैसे हुई? माइटोसिस के थ्रू। नए सेल्स कैसे बने? माइटोसिस के थ्रू, हर बार, ठीक है। उसके बाद अगर हमें कहीं इंजरी हो गई, कहीं बीमारी हो गई, कोई प्रॉब्लम हो गई, तो फिर वो जो खराब टिश्यू है उसको रिप्लेस करने के लिए सेल कौन बनाएगा? यही वाला process, mitosis. So replacement of worn out tissue या फिर सेल्स, जैसे कि ब्लड सेल्स या स्किन के cells, and the repair of injured tissue is by mitosis. जहां रिपेयर हो रहा है बॉडी में वो भी माइटोसिस की वजह से हो रहा है, ठीक है। आगे बढ़ो, यूनिसेल्युलर ऑर्गेनिज्म की अगर हम बात करें तो mitosis are the asexual reproduction. अब भाई यूनिसेल्युलर की बॉडी में तो एक सेल से जब दो डॉटर सेल भी बने, जब दो डॉटर सेल भी बने तो भाई यही उसका रिप्रोडक्शन भी था, यही तो उसका प्रोसेस ऑफ रिप्रोडक्शन था जिसको हमने कह दिया ये एसेक्सुअली रिप्रोड्यूस कर रहे हैं। तो यूनिसेल्युलर की बॉडी में ये रिप्रोडक्शन का माध्यम भी है, लेकिन मल्टी सेल्युलर ऑर्गेनिज्म की बॉडी में it is going to perform the function of the making of cell, यानी कि वो क्या कर रहा है, सेल्स बनाता जा रहा है। It is going to form the new cells, it will form the new cells for the growth, for the repair, for the worn out tissue, for everything. Next is in plants. अगर हम plants में देखें तो vegetative propagation involves mitotic division and genetically identical individual as produced, यानी कि एक asexual mode of reproduction जो plants में देखा जाता है it is vegetative propagation. Bryophyllum की लीफ, आपको याद है ब्रायोफिलम की लीफ में उसकी ये जो लीफ की मार्जिन है यहां से नया प्लांट उगने की क्षमता होती है। It has the capacity to grow new plants from its vegetative part. What are vegetative part? Any other part apart from the reproductive part. जहां से रिप्रोडक्शन होना चाहिए था उसको छोड़ के किसी और पार्ट से, चाहे रूट हो, स्टेम हो, लीफ हो, अगर वहां से कोई प्लांट ग्रो हो जाए, कोई पार्ट ग्रो हो जाए, कोई ऑर्गेनिज्म का कोई भी हिस्सा ग्रो हो जाए, तो उसको हम क्या कहते हैं? उसको हम कहते हैं वेजिटेटिव प्रोपगेशन। तो ये किसमें देखा जाता है? ब्रायोफिलम की लीफ में। ब्रायोफिलम की लीफ में यही काम हो रहा था, ठीक है। आगे, uncontrolled cell division in certain tissue organ result in tumours, यानी कि कैंसर। तो ट्यूमर्स में भी जब अनकंट्रोल्ड सेल की ग्रोथ होती है तो it is because of this process which is mitosis. तो अगर मुझे इसको सम अप करना है, अगर मुझे इसको सम अप करना है तो मैं बोलूंगी कि अगर मैं मल्टी सेल्यूलर हूं तो मेरी बॉडी में ग्रोथ हुई, मेरी बॉडी में रिपेयर हुआ, सारा काम किसने किया? माइटोसिस। माइटोसिस ने मल्टी सेल्यूलर की बॉडी में तो ये कर दिया, ठीक है। यूनिसेल्यूलर की, अच्छा इसके अलावा ये भी बता देती हूं, अगर मान लो कोई कैंसर हुआ तो विगरस ग्रोथ हुई, वो भी इसी ने कराई, क्योंकि ये वो भी बॉडी के अंदर ही ग्रोथ थी। अब आ जाओ यूनिसेल्यूलर में, यूनी सेल्यूलर अगर ऑर्गेनिज्म है तो उसकी बॉडी में इसने क्या किया, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन का मेथड है कौन? माइटोसिस। तो एसेक्सुअल reproduction, ठीक है। लेकिन अगर यही प्लांट में चले जाओ, प्लांट में अगर आप इसको लेके चले जाओ तो क्या होगा, वहां पर भी वेजिटेटिव प्रोपगेशन हुआ तो वो भी माइटोसिस से हुआ। ये समरी लिख लो बस, ज्यादा मत चक्कर में पड़ो। मल्टी सेल्यूलर में ग्रोथ, रिपेयर, कैंसर सब कुछ इसने कराया। यूनिसेल्यूलर की बॉडी में इसने सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कराया। प्लांट की बॉडी में वेजिटेटिव प्रोपगेशन अगर हो रहा है तो वो भी माइटोसिस की वजह से हो रहा है। This is the summary of what you know, ठीक, लिख लो इसे, write it down, done, very good, बहुत बढ़िया। चलिए, so fine, here we are done with the first part, जहां पर हमने देखा cell cycle, cell division को लेकर क्या क्या। पहला हमने देखे कीवर्ड्स, दूसरा हमने देखा इंट्रोडक्शन की cell cycle क्या होता है, cell cycle के क्या स्टेजेस होते हैं, और कंप्लीट किया माइटोसिस। माइटोसिस में क्या क्या होगा वो सारी चीजें हमने आज के सेशन में कंप्लीट करी। नेक्स्ट सेशन में मैं आपके लिए लेकर आऊंगी मियोसिस। तब तक के लिए आप इन सारे सेशंस को रिवाइज कर सकते हैं। कहां पर? तीन जगह पर, यानी आप यूट्यूब पर रिवाइज कर सकते हैं, ऐप पर रिवाइज कर सकते हैं और हमारे ऑफिशियल वेबसाइट पर रिवाइज कर सकते हैं। जैसे ही आप इन तीनों जगह विजिट करेंगे तो आपको हमारे ये सारे टॉप कोर्सेज दिखेंगे, CBSE English Hindi medium, NTSE, Olympiad, CUET, IIT, JEE, NEET and UP Bihar board, spoken English, everything, all these courses are there. So whatever you want to study आप उसे पढ़ सकते हैं, वो भी 100% फ्री ऑफ कॉस्ट। ना कोई कूपन लगेगा, ना कुछ खरीदना है, कोई 5-10% की छूट नहीं, सब कुछ 100% फ्री है। आपको क्या करना है, अगर सेशन अच्छा लग गया, समझ में आ गया तो लाइक जरूर कर देना, कमेंट सेक्शन में मुझसे बात जरूर करना, मेरे साथ इंटरैक्ट जरूर करना और इसे शेयर करना अपने सारे फ्रेंड्स और सिबलिंग्स के साथ अपने वर्चुअल ग्रुप्स में, और बहुत अच्छी तैयारी करना। NCERT exemplar जो है आपके नीट के कोर्स के लिए भी उतना ही इंपॉर्टेंट है जितना आपके स्कूल के एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट है। सो सब्सक्राइब जरूर कर लेना चैनल को ताकि आप ज्यादा से ज्यादा और अच्छी प्रिपरेशन कर सकें। Now you are a biology student heading towards your career, तो आपको अपने करियर तक जाने के लिए क्या करना पड़ेगा, बहुत सारी पढ़ाई करनी पड़ेगी। तो पढ़ाई करने के लिए हर एक सेशन आपको खुद ब खुद मिलता रहे तो सब्सक्राइब किए रहना। और आप हमें सोशल साइट्स पर भी फॉलो कर सकते हैं, जैसे यूट्यूब पर तो आप हमें ऑलरेडी सब्सक्राइब कर ही लेंगे। सो फेसबुक पर, टेलीग्राम पर, इंस्टाग्राम पर और ट्विटर पे, हर जगह आप फॉलो कर सकते हो, ठीक है। चाहे इंस्टाग्राम हो, चाहे ट्विटर हो, चाहे टेलीग्राम हो, एवरीवेयर। ऑलराइट, तो आप हमारे साथ वहां जुड़ सकते हैं। magnet brains इकलौता ऐसा platform that provides you 100% free education. आपको कोई भी पेड सब्सक्रिप्शन नहीं लेना पड़ता है। बस इतनी, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। I hope बाकी सारी बातें आप याद रखेंगे और सारे सेशंस को रिवाइज करते रहेंगे। मैं आपसे मिलूंगी नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए thank you so much, take care and keep studying.